हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है सभी के? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। तो सभी को गाइस शाम के छह बजे को सबसे पहले गाइस सभी को राधे राधे गाइस, राधे राधे दीपिका, साहिल, संदीप सभी को and good evening to everyone, good evening to everyone and स्वागत है गाइस सभी का तहे दिल से adda247 में। तो आज आप लोग जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स बेटा, तो आज आपको बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ नए अंदाज में पढ़ने को मिलेगा और ये प्रॉमिस है मेरा कि after the class SSC JE का कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आप एसएससी यहाँ पे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का अफोर्ड ना पाए ना। तो नए अंदाज में आपको यहाँ पे जो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स आज दोस्तों आपको पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है। सो बी रेडी। हाँ चलो तो स्टार्ट करेंगे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स को। तो आज हम बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स को गाइस स्टार्ट करेंगे, तो होशियार हो जाइए, है ना, और यहाँ पे लास्ट तक बने रहना है सबको, हिम्मत नहीं आना ना, बीच में ऐसे मत करने लगना <laughs> और यहाँ पे ना एकदम कंप्लीट करके ही अपने को दम लेना है, ठीक है। सो now let's start. <clears throat> आगे चलें गाइज यहाँ पे और स्टार्ट करते हैं। तो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स को अपन सीधा स्टार्ट करें कहाँ से गाइज? सेमीकंडक्टर से, ठीक है। तो हमारा जो सेमीकंडक्टर मटेरियल होता है गाइज, सेमीकंडक्टर मटेरियल से अपन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो हमारे जो सेमीकंडक्टर मटेरियल कौन से मटेरियल होते हैं बेटा? सेमीकंडक्टर मटेरियल आपके वो मटेरियल होते हैं जिनकी कंडक्टिविटी हमारी जो इंसुलेटर और आपके जो कंडक्टर्स के बीच में लाई करे, इनको अपन क्या बोलते हैं? ऐसे मटेरियल को हम यहाँ पे सेमीकंडक्टर मटेरियल बोलते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि इंसुलेटर में करंट किसकी वजह से फ्लो होता है, करंट फ्लो ही नहीं होता है हमारा, और आपके जो कंडक्टर है, कंडक्टर में करंट किसकी वजह से फ्लो होता है? आपका ओनली एंड ओनली इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। और सेमीकंडक्टर हमारे वो मटेरियल होते हैं जहां पे करंट हमारा किसकी वजह से फ्लो होता है आपका, यहाँ पे जो करंट है आपका होल्स एंड इलेक्ट्रॉन्स है ना, यहाँ पे हमारा जो करंट है गाइस आपका होल्स और इलेक्ट्रॉन्स दोनों की वजह से क्या होता है आपका फ्लो होता है आपका, ठीक है। So that's why this is known as semiconductor material. Generally semiconductor material का जो रेजिस्टेंस है काफी हाई रेजिस्टेंस होता है, और इनका जो रेजिस्टेंस है कितने ऑर्डर का होता है, आर जो है लगभग इनका होता है गाइस, हम्म, इनका जो रेजिस्टेंस होता है गाइस लगभग आपका in order of the hundred के ओम, मीडियम रेजिस्टेंस की कैटेगरी में यहाँ पे आते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर बात करें सेमीकंडक्टर मटेरियल की, तो यहाँ पे दो टाइप के हमारे पास में क्या होते हैं बेटा, सेमीकंडक्टर मटेरियल होते हैं। पहला होता है हमारे पास में इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मटेरियल। तो बेटा यहाँ पे जो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मटेरियल है कौन सा होता है हमारे पास में, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मटेरियल बेसिकली आपके वो मटेरियल होते हैं जो कि नेचर में किसमें पाए जाते हैं गाइज, आपके प्योर फॉर्म में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं गाइज, आपके यहाँ पे प्योर फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है। अगर एग्जाम्पल की बात करें इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की, तो जितने भी आपके क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर हैं, ध्यान रहे गाइज यहाँ पे जितने भी हमारे सेमीकंडक्टर मटेरियल है, अगर उनका हमारे पास में क्या अवेलेबल है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर है ना, तो यहाँ पे जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है गाइज, क्रिस्टल स्ट्रक्चर में वो आपके परफेक्ट कैसे काम करते हैं, यहाँ पे परफेक्ट जो है आपका प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल की तरह काम करते हैं, किसमें, आपका क्रिस्टल स्ट्रक्चर में।
तो यहाँ पे इनका एग्जांपल याद रखिएगा। एग्जांपल यहाँ पे सिलिकॉन और जैसे आपका यहाँ पे जर्मेनियम लिखा है ना, एंड प्योर जर्मेनियम लिखा है, बस यहाँ पे शब्द क्या याद रखना है बेटा, क्रिस्टल स्ट्रक्चर याद रखना है ना। तो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर में यहाँ पे आपका जो है मटेरियल कैसे काम करता है, आपका प्योर सेमीकंडक्टर मटेरियल की तरह काम करता है। अब देखो यहाँ पे हम इसकी जो कॉन्सेंट्रेशन है ना, तो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें डोपिंग ऐड कर देते हैं। क्या करते हैं बेटा, यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज करने के लिए इसमें डोपिंग को ऐड कर देते हैं। तो डोपिंग को जब ऐड कर देते हैं तो हमारे कैसा हो जाता है, अशुद्ध हो जाता है ना। कैसा हो जाता है, अशुद्ध। तब इसी को अपन क्या बोलते हैं, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर मटेरियल। तो यहाँ पे बेसिकली अपन क्या करते हैं, जो हमारी डोपिंग होता है गाइस, डोपिंग को क्या करते हैं यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमारे पास में डोपिंग है ना, डोपिंग क्या होता है आपका, डोपिंग क्या होता है बताओ, doping is nothing but mixing of impurity. क्या होता है आपका doping, nothing but mixing of impurity, impurity, ठीक है। तो यहाँ पे इंप्योरिटी को क्या कर देते हैं अपन, इसमें ऐड कर देते हैं। तब ये हमारे पास में कौन से सेमीकंडक्टर कहलाते हैं आपके गाइस, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर आपके कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास में जो डोपिंग है, based on the doping in the extrinsic semiconductor material, they are again classified in two types material, that is a P type material और हमारा एन टाइप मटेरियल, ठीक है। तो हमारे पास में वंस अगेन आपके दो टाइप के मटेरियल आ जाएंगे, पी टाइप मटेरियल और एन टाइप मटेरियल। तो अब देखिए हमारे पास में जो एन टाइप सेमीकंडक्टर होते हैं, एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल, तो एन टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल कौन से मटेरियल होते हैं गाइस आपके, ये आपके ग्रुप फाइव के मटेरियल होते हैं। किसके आपके ग्रुप फाइव के मटेरियल होते हैं। और ये कैसे होते हैं गाइस, ये पेंटावैलेंट होते हैं। कैसे होते हैं गाइस, ये आपके पेंटावैलेंट होते हैं। So they are the pentavalent. और ये क्या कहलाते हैं आपके जो एन टाइप मटेरियल है, they are also known as, इनको क्या बोला जाता है, डोनर। और यहाँ पे जो हमारे मेजॉरिटी कैरियर होते हैं, मेजॉरिटी कैरियर आपके कौन से होते हैं गाइस, आपके मेजॉरिटी कैरियर्स होते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना होता है बताएंगे फटाफट से। दूसरे हमारे पास में जो मटेरियल होते हैं वो कौन से होते हैं आपके, पी टाइप मटेरियल होते हैं, ठीक है, पी टाइप मटेरियल। तो पी टाइप मटेरियल वो मटेरियल होते हैं जहां पे आपका जो मेजॉरिटी कैरियर है हमारा, मेजॉरिटी कैरियर क्या होते हैं आपके गाइस, मेजॉरिटी कैरियर होते हैं आपके होल्स होते हैं ना। और ये कैसे होते हैं, they are the positively charge. और ये किसके एलिमेंट हमारे, ग्रुप थ्री के एलिमेंट है, और इसको अपन क्या बोलते हैं, ट्राइवैलेंट भी बोला जाता है, ठीक है, ट्राइवैलेंट। तो अब देखो यहाँ पे ये जो आपके पी टाइप मटेरियल है, इनको क्या बोला जाता है, <clears throat> एक्सेप्टर है ना, इनको एक्सेप्टर भी बोला जाता है, they are also known as acceptor. अब देखो ये तो था बेसिक्स है ना, तो मैंने यहाँ पे सिर्फ आपने बेसिक्स बताना था, आपको ये अच्छे तरीके से आता भी होगा, ठीक है। अब यहाँ से जो है आपकी शुरुआत होती है, ठीक है, यहाँ से जो हमारा बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स जो है, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का शुरुआत होता है, ठीक है। नाउ रेडी, ये सिर्फ आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे क्या था, प्रसाद था, है ना, तो इससे आपको ना एक आइडिया लग गया, आपको I know ये चीजें आती होंगी। नाउ अब यहाँ से अपन स्टार्ट करते हैं बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स को। तो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे diode construction and its application.
चलो तो यहाँ पे आज आपको बहुत मस्त तरीके से डायोड बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे diode construction and its application. अब देखिए यहाँ पे जो हमारा डायोड एलिमेंट है, तो बेसिकली डायोड हमारा कैसा एलिमेंट है गाइस? सो डायोड बेसिकली हमारा एक रेक्टिफायर एलिमेंट है। कैसा एलिमेंट है हमारा गाइस? ये एक आपका रेक्टिफायर एलिमेंट है जो कि क्या करता है, सर्किट में रेक्टिफाइंग प्रॉपर्टी को ऐड करता है। और ये क्या करता है आपका, it can convert AC to DC और डीसी टू एसी आल्सो, है ना। अब देखो हमारे पास में जो डायोड है, डायोड की जो फॉर्मेशन होती है ना, यहाँ पे जो डायोड है गाइस, डायोड का जो फॉर्मेशन होता है, फॉर्मेशन कैसे होता है ना, तो डायोड को फॉर्मेशन करने के लिए हमें किसकी जरूरत होती है, हमें बेसिकली जरूरत होती है दो मटेरियल की, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, दो मटेरियल हमको चाहिए होते हैं। तो एक मटेरियल हम लेते हैं यहाँ पे पी टाइप मटेरियल, और दूसरा मटेरियल हम कौन सा लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे एन टाइप मटेरियल लेते हैं, ठीक है, एन टाइप मटेरियल। और ये जो दोनों मटेरियल हैं, इन दोनों मटेरियल को कहाँ पे कंबाइंड करते हैं हम लोग, एक जंक्शन के अक्रॉस क्या करते हैं, इसको प्लेस करते हैं। देन यहाँ पे किसका फॉर्मेशन होता है हमारे पास में, पी एन जंक्शन का फॉर्मेशन होता है, पी एन जंक्शन का फॉर्मेशन होता है which act as a diode, ठीक है। चल तो अब यहाँ पे अपन देखते हैं जो पी एन जंक्शन है बेटा, पी एन जंक्शन की स्टडी करते हैं, ठीक है। चल अब देखो यहाँ पे जो पी एन जंक्शन है, तो ये रहा हमारा पी एन जंक्शन, ठीक है। तो अपन ने क्या किया गाइस, यहाँ पे एक जंक्शन के अक्रॉस है ना, यहाँ पर भी दिखाया मैंने आपको, यहाँ पर भी दिखाया है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिया, एक आपका जंक्शन लिया, ठीक है। तो यहाँ पे जंक्शन के अक्रॉस मैंने क्या किया, यहाँ पे आपका एक यहाँ पे पी टाइप मटेरियल को पुट किया और एक यहाँ पे गाइस आपका एन टाइप मटेरियल को मैंने पुट किया, ठीक है। और यहाँ पे जो पी टाइप मटेरियल गाइस, इसमें आपके जो मेजोरिटी कैरियर है, मेजोरिटी कैरियर में कौन पाए जाएंगे आपके holes, they are the positively charge, ठीक है। और यहाँ पे इक्का दुक्का क्या पाए जाएंगे आपके माइनॉरिटी चार्ज कैरियर में इलेक्ट्रॉन्स भी पाए जाते हैं आपके, ठीक है ना। उसके बाद हमने क्या किया, ये जो जंक्शन है आपका है ना, ये जंक्शन, इस जंक्शन के अक्रॉस यहाँ पे एक एन टाइप मटेरियल लिया और एन टाइप मटेरियल में क्या पाए जाएंगे बेटा, इलेक्ट्रॉन्स पाए जाएंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स। और इलेक्ट्रॉन्स कैसे होते हैं आपके, निगेटिवली चार्ज होते हैं। और इक्का दुक्का यहाँ पे क्या पाए जाएंगे आपके, होल्स भी पाए जाएंगे, है ना, आपके माइनॉरिटी कैरियर में। अब देखो यहाँ पे क्या किया मैंने, ये जो आपका बिट है ना, यहाँ पे ये जो जंक्शन है, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये जंक्शन है ना, ये आपको जो जंक्शन दिख रहा है ना, ये वाला ना, तो ये जो जंक्शन है ना, जिसके अक्रॉस अपने पी टाइप और एन टाइप मटेरियल को प्लेस किया है, ये गाइस क्या कहलाता है आपका, डिप्लेशन लेयर कहलाता है ना। तो ये जो डिप्लेशन लेयर है, इसको अपन क्या किस नाम से जानते हैं, बैरियर पोटेंशियल के नाम से भी जानते हैं। So this is also known as barrier potential, ठीक है। So it is also known as barrier potential. ध्यान से समझते चलना, आज के बाद कभी कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं आएगा, ओके ना। अब ये जो यहाँ पे हमारे पास में जो डायोड का फॉर्मेशन हुआ, इसको अपन ने क्या किया, बैटरी के साथ में कनेक्ट किया, ठीक है। किसके साथ में कनेक्ट किया, बैटरी के साथ में कनेक्ट किया। अब यहाँ पे देखिए, ये जो एन टाइप है और हमारे पास में पी रीजन है, यहाँ पे मैंने क्या किया, एक जो बैटरी है ये आपने इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे क्या किया, आपने अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे एक आपने इलेक्ट्रिक फील्ड आपने अप्लाई किया, या फिर वी वोल्ट का बैटरी ले लीजिए ना।
अब यहाँ पे जो हमारे पास में दो कंडीशन बनेगी, कौन सी कंडीशन बनेगी बेटा, यहाँ पे आपके पास में दो कंडीशन आपकी बनेगी। तो पहली हमारे पास में कंडीशन आपकी फॉरवर्ड बायस कंडीशन। तो यहाँ पे देखिए आपका जो फॉरवर्ड बायस कंडीशन होता है हमारा, फॉरवर्ड बायस कंडीशन क्या होता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे जो डायोड है अगर इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन देखा जाए तो क्या होता है हमारा, ये इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है, ठीक है। ना ध्यान से देखेंगे गाइस, ये हो गया हमारे पास में क्या एनोड और ये हो गया हमारे पास में कैथोड। तो यहाँ पे क्या होता है आपका फॉरवर्ड बायस कंडीशन में कि when anode is positive with respect to cathode, है ना, when anode is positive with respect to cathode. लेकिन अगर एक जनरल टर्म्स में बात करें तो पता है डायोड कैसा होता है, ये आवारा एलिमेंट होता है ना। कैसा होता है आपका, ये आवारा एलिमेंट होता है। क्यों? क्योंकि ये कैसा है हमारा अनकंट्रोल्ड एलिमेंट है। क्यों अनकंट्रोल्ड एलिमेंट है सर, आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं डायोड के बारे में, मुझे बुरा लग जाएगा। देखो बेटा, ये अनकंट्रोल्ड एलिमेंट इसलिए, no matter what value of supply, no matter what value of supply, if anode voltage is greater than the cathode, है ना, if anode voltage is greater than the cathode, immediately diode क्या हो जाएगा हमारा, ऑन हो जाएगा। और इस ये जो कंट्रोलिंग है यानी कि ऑन स्टेट या ऑफ स्टेट वो हमारे हाथ में नहीं होती है, इसीलिए इसको अपन क्या बोलते हैं यहाँ पे अनकंट्रोल्ड एलिमेंट बोला जाता है। देखो अब यहां से आपने क्या किया कि यहां से आपने पॉजिटिव सप्लाई को दिया आपने, है ना, तो now in this case anode is positive with respect to cathode. अब यहाँ पे जो एन रीजन में आपके इलेक्ट्रॉन है ना, अब एन रीजन पे जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये भागते जाएंगे भागते जाएंगे, क्योंकि इनको क्या मिल गया, पोटेंशियल मिल गया है ना, एनर्जी मिल गई, ये भाग के जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे जो आपके पी रीजन में आपके होल्स हैं, ये यहाँ से भाग कर आएंगे। और ये जो यहाँ पे जंक्शन है, ये जो आपका जंक्शन है यानी कि डिप्लेशन लेयर, यहाँ पे इसके अक्रॉस क्या होंगे, दे आर डिफ्यूज्ड, ये क्या होंगे, इसके अक्रॉस डिफ्यूज्ड होंगे। लेकिन जब यहाँ पे आप इनिशियल वोल्टेज दोगे, है ना, जब यहाँ पे आप इनिशियल वोल्टेज दोगे, तो जब इनिशियल वोल्टेज दोगे तब हमारा एनोड से कैथोड की तरफ करंट फ्लो नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं फ्लो हो पाएगा, इसका रीजन पता है क्यों? देखो जब यहाँ पे आपने जैसे एक ग्राफ बना लेते हैं यहाँ पे ना, तो यहाँ पे इसको समझिएगा गाइस, यहाँ पे आपने स्मॉल पोटेंशियल अप्लाई किया, आपने यहाँ पे आपने स्मॉल पोटेंशियल अप्लाई किया, ये लाइन सीधी नहीं है, लाइन हमेशा सीधी रखना चाहिए हमें। तो यहाँ पे आपने क्या किया, स्मॉल पोटेंशियल आपने अप्लाई किया, ठीक है। तो जैसे आपने स्मॉल पोटेंशियल गाइस अप्लाई किया, ये जो स्मॉल पोटेंशियल होगा ना, ये कहाँ पे चला जाएगा, ये जो आपकी लेयर है ना, डिप्लीशन लेयर, इसे अपन क्या बोलते हैं, बैरियर पोटेंशियल भी बोलते हैं। तो यहाँ पे इसकी जो कैंसिलेशन है ना, बैरियर पोटेंशियल, इसके कैंसिलेशन में क्या हो जाएगा, वोल्टेज खर्च हो जाएगा, ठीक है। तो अनटिल अनलेस जब तक देखो ये वाली हमारे पास में ये पोटेंशियल है आपका ना, ये जो लेयर आपका डिप्लेशन लेयर ये एडजस्ट करेगी, तब तक यहाँ पे हमारा एनोड से कैथोड की तरफ करंट आपका फ्लो नहीं हो पाएगा, नहीं हो पाएगा ना।
अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, इसके बाद आपने वोल्टेज का लेवल बढ़ाया ना, वोल्टेज का लेवल बढ़ाया, अब यहाँ पे होल्स और इलेक्ट्रॉन्स एकदम से डिफ्यूज हुए यहाँ पे आपके। अब यहाँ पे क्या होगा, इमीडिएटली आपका जो करंट है वो आपका फ्लो होना स्टार्ट होगा। तो जैसे मान लीजिए आपने यहाँ तक वोल्टेज दिया ना, यहाँ तक वोल्टेज दिया, लेकिन यहाँ तक आपका करंट फ्लो नहीं हुआ। यहाँ तक आपने वोल्टेज दिया मेरे लाल, लेकिन करंट आपका फ्लो नहीं हुआ। लेकिन इस वोल्टेज पे आके ना, इस वोल्टेज पे आके आपका जो डिप्लेशन लेयर था ये क्या हो गया, कंप्लीटली वैनिशिश हो गया, और इमीडिएटली यहां से करंट मेरा क्या हुआ, आपका स्टार्ट होना फ्लो हो गया। तो यहाँ पे the voltage at which current flowing through the anode to cathode is known as the cut in voltage। तो इस वाले वोल्टेज को क्या बोलेंगे मेरे लाल, कट इन वोल्टेज बोलेंगे। और इस कट इन वोल्टेज पे ये जो आपकी डिप्लेशन लेयर है कंप्लीटली क्या हो जाएगी, आपकी वैनिशिश हो जाएगी, ठीक है। और एनोड से कैथोड की तरफ करंट आपका फ्लो होगा। तो डायोड के कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे निकले, नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स निकले कि नहीं निकले। अच्छा, अब देखो यहाँ पे जब हमारा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से जाएंगे, होल्स यहाँ से जाएंगे, तो ये जो डिप्लेशन लेयर है ना, ये जो डिप्लेशन लेयर है ना, तो डिप्लेशन लेयर के अक्रॉस यहाँ पे हमारे जो होल्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स ये क्या करेंगे, निगेटिव आयंस को लीव करेंगे। किसको लीव करेंगे यहाँ पे, it leave the negative ions और निगेटिव चार्ज है। और यहाँ पे होल्स आएंगे, ये क्या करेंगे आपके जो आपके पी रीजन है, यहाँ पे पी रीजन को क्या करेगा, यहाँ पे आपका जो पॉजिटिव चार्ज है इसको ये लीव करेगा। तो यहाँ पे जो हमारी डिप्लेशन लेयर है किससे मिलकर बना आपका, निगेटिव आयंस और पॉजिटिव आयंस से मिलकर बना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। तो जो बैरियर पोटेंशियल है गाइस ये किससे मिलके बना, ब, आ, मिलके बनता है आपका, it consisting of, it consisting of, अच्छा एक मिनट को, यहाँ पे पी रीजन है ना, इसको मैंने उल्टा लगा दिया है, यहाँ पे पी रीजन है तो ये ऐसे कर लो ना, ये ऐसे। तो यहाँ पे देखिए it consisting of, it consisting of positive and negative ions है ना, इससे मिलके बना होता है गाइस आपका ये पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस से मिलके बना होता है, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और आप लोगों को लगता है कि यहाँ पे हमारा जो बैरियर पोटेंशियल है किससे मिलके बना होता है आपका, होल्स एंड इलेक्ट्रॉन से मिलके बना होता है। बताओ आज क्लियर हुआ गाइस सभी को, एक बार बताएंगे फटाफट से, आज क्लियर हुआ सभी को ये वाला कि जो बैरियर पोटेंशियल है किससे मिलके बना होता है, बिकॉज जब यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जाएगा ये पॉजिटिव चार्ज को लीव करेगा, होल्स आएगा यहाँ से निगेटिव चार्ज को लीव करेगा। आज क्लियर हुआ गाइस ये सभी को, एक बार बताएंगे फटाफट से, आज क्लियर हुआ जो जन्म जन्मांतर का आपकी आंखों के आगे धुआं छाया हुआ था, ये क्लियर हुआ गाइस, बताएंगे फटाफट से, ये क्लियर हुआ गाइस, हम्म, ये क्लियर हुआ सभी को, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ गाइस, फटाफट से बताएंगे, ये सभी को क्लियर हुआ, बताएंगे फटाफट से, ये सभी को क्लियर हुआ आज, ठीक है। तो ये
नहीं एक स्टूडियो में थोड़ी सारे स्टूडियो में होगा। ठीक।
आगे ग्रीन आ गया लाइफ। <clears throat> गाइस अभी एक बार सब कुछ क्लियर हो गया तो यार फटाफट से मैसेज करना मुझे, एक बार मैसेज करेंगे, सारी चीज़ें क्लियर है, मतलब यहाँ पे वॉइस स्क्रीन सारी चीज़ें क्लियर है, प्लीज़ एक बार मैसेज करेंगे। ओके चलो थैंक यू सो मच, है ना। चलो आधे लोग भाग गए, कोई बात नहीं है ना, जितने लोग हैं उतने लोगों को पढ़ाएंगे। <clears throat> हाँ तो हम कहाँ पे थे, यहाँ पे थे। <clears throat> तो हम क्या बात कर रहे थे, डिप्लेशन लेयर के बारे में कर रहे थे ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो यहाँ से सभी लोग इस वाला क्वेश्चन को नोट करेंगे और पूछे ही पूछा था। हाँ तो अब देखिए यहाँ पे the voltage at which current flowing through the anode is cathode is known as the cut in voltage. इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, कट इन वोल्टेज बोलते हैं, ठीक है। और हमारे पास में जो कट इन वोल्टेज होता है आपका, हमारे पास में गाइस जो कट इन वोल्टेज होता है वीटी, ये वीटी हमारे पास में कितना होता है आपका, ये होता है आपका कट इन वोल्टेज 0.7। किसके लिए होता है गाइस हमारा यहाँ पे सिलिकॉन के लिए होता है हमारे पास में। और हमारे पास में ये जो वीटी है कट इन वोल्टेज को थ्रेशोल्ड वोल्टेज भी बोला जाता है, 0.3 वोल्ट किसके लिए होता है हमारे पास में, जर्मेनियम डायोड के लिए होता है। मोस्टली हमारे पास में दो तरीके के मटेरियल होते हैं, सिलिकॉन और जर्मेनियम, है ना। तो यहाँ पे आपका सिलिकॉन डायोड के लिए कितना होता है हमारा, ये सिलिकॉन डायोड के लिए 0.7 होता है, और यहाँ पे जो कट इन वोल्टेज हमारा 0.3 किसके लिए होता है आपका, यहाँ पे जर्मेनियम के लिए होता है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे आगे आओ, अब यहाँ पे देखिए जैसे ही हमारे पास में क्या हुआ, यहाँ से आपके होल्स और इलेक्ट्रॉन्स का रिकॉम्बिनेशन हुआ आपका, यानी कि डिफ्यूजन हुआ आपका, है ना। तो जब होल्स और इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे डिफ्यूजन हुआ तो जंक्शन के अक्रॉस ये कैसे काम करता है, जंक्शन के अक्रॉस बाबा ये काम करता है एज ए कैपेसिटेंस की तरह। और फॉरवर्ड बाइज में यहाँ पे जो डिप्लेशन लेयर है इसके अक्रॉस क्या मिलेगा आपको देखने के लिए, जंक्शन कैपेसिटेंस, जिसे क्या बोलते हैं मेरे लाल, डिफ्यूजन कैपेसिटेंस बोलते हैं। क्या बोला जाता है जिसको, diffusion capacitance. So let it be हमारा सीडी क्या है गाइज, यहाँ पे सीडी है आपका डिफ्यूजन कैपेसिटेंस। सो सीडी है गाइज आपका, सीडी क्या है आपका, diffusion capacitance. So it is your diffusion capacitance, ठीक है। हमारे पास में जो डिफ्यूजन कैपेसिटेंस है देखिए इसका वैल्यू कितना होता है सीडी का, it is given by TP upon R A C. कितना होता है guys, TP upon R A C. Very very important point है ना आपका, पिछले बार भी SSC JE में यहाँ से एक क्वेश्चन बना था, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होता है हमारा CD, diffusion capacitance TP upon R A C. अब बात करेंगे सर टीपी क्या होता है, तो टीपी होता है गाइस आपका carrier life time of holes. यहां पे ध्यान देंगे, carrier life time of holes, ठीक है, carrier life time of holes, carrier life time of holes, ठीक है। जो हमारे होल्स होते हैं, होल्स का क्या होता है गाइस, लाइफ टाइम होता है, कैरियर लाइफ टाइम, ठीक है। और यहाँ पे जो आर ए सी है, आर ए सी क्या बोलते हैं इसको गाइस, एसी रेजिस्टेंस और <clears throat> dynamic resistance of the, dynamic resistance of the diode, dynamic resistance ऑफ डायोड, या फिर इसको गाइस क्या बोलते हैं, एसी रेजिस्टेंस भी बोलता है। नाउ अब एक चीज का ध्यान रखिए मेरे लाल, यहाँ पे जो एसी रेजिस्टेंस है it is very very important, यहाँ पे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे जो हमारा आर ए सी होता है guys, R A C is given by, R A C की वैल्यू कितनी होती है guys, it is given by eta into V T divided by I, ये होता है हमारे पास में, ठीक है। तो यहाँ पे आई क्या है, current flowing through the diode, और ईटा क्या है और वीटी क्या है, इसको अपन लोग एक बार जान लेते हैं। तो जो ईटा है ना गाइस, ईटा को अपन क्या बोलते हैं guys, eta is known as utility factor, utility factor. पिछली बार ये पूछा गया था यूटिलिटी फैक्टर के बारे में। तो यहाँ पे देखो हमारे पास में गाइस जो यूटिलिटी फैक्टर होता है ना, तो यूटिलिटी फैक्टर ईटा आपका जो है वन किसके लिए होता है हमारे पास में, जर्मेनियम डायोड के लिए होता है हमारे पास में। और जो यूटिलिटी फैक्टर है दो किसके लिए होता है गाइस, आपका सिलिकॉन डायोड के लिए होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं, वैल्यू जो है निकाल सकते हैं। उसके बाद में बात करें यहाँ पे वीटी क्या है गाइस, वीटी। तो जो वीटी है गाइस, वीटी को अपन बोलते हैं thermal voltage, it is known as thermal voltage, इसको अपन बोलते हैं दोस्तों थर्मल वोल्टेज। और यहाँ पे जो हमारे पास में थर्मल वोल्टेज होता है वीटी एट रूम टेम्परेचर, तो वीटी जो हमारा रूम टेम्परेचर पे कितना होता है guys, it is given by 26 milli volt, ठीक है। वीटी कितना होता है आपका रूम टेम्परेचर पे, it is given by 26 milli volt, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना दोनों के लिए, चाहे जर्मेनियम डायोड हो चाहे सिलिकॉन डायोड, हमारा कितना होता है गाइस आपका ये 26 मिली वोल्ट होता है, ठीक है। कई बार पूछा गया है। तो यहाँ से अगर सारी चीजें दी गई हैं तो अपन क्या निकाल सकते हैं, यहाँ से डायोड का जो रेजिस्टेंस है, डायोड के रेजिस्टेंस को इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलो फॉरवर्ड वाइज कंप्लीट हुआ यहाँ पे, सबको क्लियर है? एक बार अगर क्लियर है तो फटाफट से यार यहाँ पे जल्दी से बताएंगे, <clears throat> जल्दी से बताएंगे, फटाफट से बताएंगे यहाँ पे एक बार अगर सभी को यहाँ पे यहाँ तक है ना एकदम झक्कास मजेदार तरीके से है ना, अगर सबको क्लियर है कि हाँ आज सर पहली बार लाइफ में पूरा डायोड समझ में आया है, तो जल्दी से बताएंगे, सुंदर से प्यारे से कमेंट करके है ना, एकदम प्यारे से मृगनयनी वाले कमेंट करके बताएंगे यहाँ तक है ना। चलो आज तुमको बहुत यहाँ पे जो एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, इसका पूरा का पूरा गर्दा उड़ाया जाएगा। <clears throat> यार सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताना होता है ना। चलो कोई बात नहीं मेरे जिगर के टुकड़ों लाड़ लो। चलो आगे चलते हैं। पीपीटी कहाँ मिलेगी? मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, और कहाँ मिलेगा तुमको है ना। चलो तो यहाँ पे सिंपल सर्च करेंगे अभिनेश सिंह, आगे लिखेंगे, आगे लिखा होगा ऑफिशियल, उसको ज्वाइन करेंगे, आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे ये हमको क्या मिल गया, ये वीटी, यहाँ पे हमारा जो फॉरवर्ड वाइज आपका कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट है देखिए, so whatever I explain you, देखो मैंने यहाँ पे आपको सारी चीजें लिखी है सो that आपको यहाँ पे मैं साथ साथ में नोट्स भी प्रोवाइड करा सकूँ, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा नोट्स आपके पास में अवेलेबल है। आगे चलते हैं गाइज, और नेक्स्ट हमारे पास में रिवर्स बाइस कंडीशन, ठीक है। अब देखो रिवर्स बाइस कंडीशन में क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे आपको कैसे याद करना है, देखो जैसे तुम लोग कॉलेज में जाते हो ना, तो कॉलेज में जाते हो तो कॉलेज में जाते क्या होते हैं, होल्स और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के पास आते हैं, है ना, और यहाँ पे डिफ्यूजन होता है, बढ़िया कपल बन जाता है। कॉलेज खत्म होने के बाद क्या होता है, होल्स एक डायरेक्शन में भागता है और दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे डायरेक्शन में भागता है ना, दोनों कहाँ पे भागते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में। वो कहता है तू मर जा, वो कहता है तू मर जा, है ना, <laughs> यही होता है कि नहीं होता है ना। तो अब होल्स और इलेक्ट्रॉन्स के जुदा होने का टाइम आ गया। तो यहाँ पे जुदा होने के टाइम पे अपन क्या करते हैं, इसमें रिवर्स वाइज कंडीशन अप्लाई कराते हैं। कौन सी, रिवर्स वाइज कंडीशन। और रिवर्स वाइज कंडीशन में क्या होता है गाइस, रिवर्स वाइज कंडीशन में देखो यहाँ पे जो डायोड है हमारा ना, डायोड, डायोड, तो यहाँ पे रिवर्स वाइज कंडीशन में हमारा जो एनोड है, एनोड कैसे काम करता है आपका, anode is negative with respect to the cathode. तो अब यहाँ पे जो डायोड हमारा ओपन सर्किट की तरह काम करता है और यहाँ पे हमारा जो डायोड है, डायोड में कोई भी एनोड करंट फ्लो आपका नहीं हो पाता है। तो अब इन दिस केस हमारा जो आपका होल्स है वो कहाँ जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, और इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे जाएंगे हमारे यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे। अब पता है इस पूरे माध्यम में, इस पूरे वाक्यात में क्या हुआ कि यहाँ पे जो डिप्लेशन लेयर थी है ना, इसने मौके का फायदा उठा लिया। यहाँ पे जो डिप्लेशन लेयर थी बेटा, इसने मौके का फायदा उठा लिया और जो डिप्लेशन लेयर है इसकी विड्थ क्या हो गई, बढ़ती चली गई, है ना। तो यहाँ पे जो हमारी विड्थ है क्या हो रही है गाइस, आपका डिप्लेशन विड्थ आपकी इंक्रीज हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी जो डिप्लेशन विड्थ है ना, सो यहाँ पे गाइस आपकी जो डिप्लेशन लेयर है हमारा, डिप्लेशन विड्थ और लेयर, तो डिप्लेशन विड्थ यहाँ पे क्या होता है आपका इंक्रीज होता है, डिप्लेशन विड्थ आपका कंटिन्यूअसली इंक्रीज होता है। So depletion width continuously increases, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि हमारा जो रिवर्स वाइज कंडीशन है, रिवर्स वाइज कंडीशन हमारा डिप्लेशन विड्थ इंक्रीज होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे होता क्या है एक्चुअल में, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि कुछ एक जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर होते हैं ना, यहाँ पे जो आपके माइनॉरिटी जो कैरियर होते हैं हमारे पास में, माइनॉरिटी कैरियर, तो माइनॉरिटी कैरियर, कुछ एक माइनॉरिटी कैरियर यहाँ से और कुछ एक माइनॉरिटी कैरियर यहाँ से क्या कर जाते हैं, जंप कर जाते हैं। क्या कर जाते हैं, जंप कर जाते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे एक स्मॉल करंट फ्लो होता है। क्या होता है गाइस यहाँ पे, जिसकी वजह से एक स्मॉल करंट फ्लो होता है, जिसे अपन क्या बोलते हैं, लीकेज करंट बोलते हैं। कौन सा करंट बोलते हैं, लीकेज करंट बोलते हैं, लाइक दिस, है ना। इस तरीके का आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। So this is known just like this. तो इसको अपन क्या बोलते हैं, लीकेज करंट बोला जाता है। क्या होता है, लीकेज करंट। और यहाँ पे जो हमारा ऑपरेटिंग वोल्टेज होता है रिवर्स वाइज में, ये क्या होता है, वीबीके, यानी कि ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है, ठीक है। लेकिन अगर आपने क्या किया, गलती से भी ज़्यादा ब्रेकडाउन वोल्टेज लगा दिया, अब जैसे तुम इमोशनल अत्याचार करके कि हमने ये कस्में खाई थी, वादे किए थे ना, तो इंसान क्या होता है, इमोशनल हो जाता है और इमोशनल होकर भावनाओं में बह जाता है ना, और तुम्हारे पास चला आता है। तो अगर यहाँ पे ब्रेकडाउन से ज़्यादा आपने वोल्टेज कर दिया तो रिवर्स वाइज कंडीशन में एक हाई करंट फ्लो होगा, that can damage the diode. तो यहाँ पे हमारा जो बीबीके है, इससे ऊपर आप क्या नहीं कर सकते, वोल्टेज को ऑपरेट नहीं करा सकते, मतलब रिवर्स बायस में इससे ज़्यादा वोल्टेज नहीं दे सकते। So this is also called breakdown voltage, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे याद रखिएगा। लेकिन ये जो करंट होता है ना, लीकेज करंट, इसका मैग्नीट्यूड बहुत कम होता है, नैनो एम्पियर, नैनो एम्पियर तक में होता है, तो that can be negligible. Okay, so this is all about the reverse bias condition. Okay, चलो आगे चलते हैं गाइस, और यहाँ पे जो डायोड है, डायोड के अपन देखते हैं ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। देखते हैं गाइस यहाँ पे डायोड के ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो put your heading transfer characteristics of diode, transfer characteristics, transfer characteristics of diode, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे जो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स है मेरे लाल, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स को अपन लोग देखते हैं। तो क्या है हमारे पास में ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो देखो जो आपके ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, तो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स को ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे कुछ पॉइंट्स की मदद लेनी पड़ेगी। तो हमें पता है कि जब डायोड हमारा फॉरवर्ड वाइज कंडीशन में होता है ना, डायोड जब हमारा फॉरवर्ड वाइज कंडीशन में होता है, देन यहाँ पे हमारा जो डायोड है, डायोड में क्या होता है, anode is positive with respect to the cathode, है ना, ये हमारे पास में। तो यहाँ पे इन दिस केस डायोड कैसे काम करता है, एज ए शॉर्ट सर्किट की तरह काम करता है। तो शॉर्ट सर्किट की तरह काम करता है, तो हमारा जो एनोड है, एनोड से कैथोड की तरफ करंट हमारा फ्लो होता है। अब यहाँ पे देखो शॉर्ट सर्किट की तरह काम कर रहा है ना, तो शॉर्ट सर्किट के अक्रॉस जो वोल्टेज होगा, वोल्टेज कितना होगा, जीरो वोल्टेज होगा कि नहीं होगा, बोलो हाँ है ना। ये जो शॉर्ट सर्किट है हमारा, शॉर्ट सर्किट का अक्रॉस वोल्टेज कितना होगा, जीरो होगा आपका। आपने कहा मास्टर साहब ठीक है, अच्छी बात है ना। अब जो दूसरी कंडीशन हमारे पास में, दूसरी कंडीशन क्या थी आपकी, यहाँ पे रिवर्स बायस कंडीशन। तो यहाँ पे देखो रिवर्स बायस कंडीशन में क्या हुआ, यहाँ पे हमारे पास में जब डायोड आपका रिवर्स बायस कंडीशन में, तो रिवर्स बायस कंडीशन में आपने यहाँ पे उल्टा पोटेंशियल अप्लाई किया। सो यहाँ पे हमारे पास में एनोड है और ये क्या है हमारे पास में कैथोड है ना। तो अब यहाँ पे anode is negative with respect to the cathode. तो इन दिस केस आपका जो डायोड है वो कैसे काम करेगा, एज ए ओपन सर्किट की तरह काम करेगा। कैसे, ओपन सर्किट की तरह। और यहाँ से एनोड की कैथोड की तरफ आपका कोई भी करंट आपका फ्लो नहीं हो पाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको पता है ओपन सर्किट के अक्रॉस क्या एग्जिस्ट करता है, आपका वोल्टेज एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारा ये क्या हो जाएगा, एनोड से कैथोड की तरफ आपका जो कोई करंट फ्लो नहीं हो पाएगा, लेकिन ओपन सर्किट के अक्रॉस यहाँ पे क्या लगेगा, आपका वोल्टेज लगेगा, है ना। तो इसी को अपन क्या क्या बोलते हैं, voltage blocking capacity of the diode. आप जब यहाँ पे स्विच ऑफ करते हैं ना, तो स्विच ऑफ करते हैं तो करंट तो जीरो हो जाता है, लेकिन यहाँ पे इसके अक्रॉस क्या एग्जिस्ट करता है, हमारा वोल्टेज एग्जिस्ट करता है, ठीक है। चलो अब बारी आई किसकी, यहाँ पे ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स की। तो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स अब इसके ड्रॉ कर सकते हैं हम लोग। तो देखो यहाँ पे किस तरीके से जो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स इसको अपन ड्रॉ करेंगे। सी, तो यहाँ पे देखिए अब वो जमाना गया है ना जब आपके जो आपके छुटके मुटके जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे ना वो पूछे जाते हैं ना, अब वो जमाना गया है ना, वो नहीं पूछे जाएंगे आपसे।
वो जमाना और था जब आपको वो वाले करेक्टरिस्टिक्स पूछे जाते थे, अभी टाइम चेंज हो चुका है। तो ये क्या हो गया हमारे पास में, एनोड करंट, और ये क्या हो गया हमारे पास में, एनोड वोल्टेज, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे जब हमारा फॉरवर्ड रिवर्स वाइज रीजन में अब होगा, जब यहाँ पे हमारा कैसे रिवर्स वाइज रीजन में, तो यहाँ पे रिवर्स वाइज रीजन में करंट तो आपका कोई फ्लो नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ पे आपका वोल्टेज कितना ब्लॉक हो रहा है, ये वाला वोल्टेज हमारा ब्लॉक हो रहा है ना। कौन सा वोल्टेज ब्लॉक हो रहा है आपका, ये वाला वोल्टेज आपका ब्लॉक हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास में क्या आ गया, निगेटिव वोल्टेज आ गया। जब ये फॉरवर्ड वाइज डायरेक्शन में वोल्टेज जीरो है, करंट हमारा पॉजिटिव फ्लो हो रहा है आपका एनोड से कैथोड की तरफ, बोलो हाँ या ना। तो अब यहाँ पे कौन सा करंट फ्लो होगा हमारा, ये वाला करंट फ्लो होगा। तो यहाँ पे डायोड के ये क्या निकल के आ गए, ये आपके ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स निकल के आ गए, बोलो हाँ या ना। तो ये कौन सी स्टेट आ गई हमारे पास है, फॉरवर्ड फॉरवर्ड वाइज स्टेट, और ये कौन सी स्टेट निकल के आ गया आपका, रिवर्स वाइज स्टेट निकल के आ गया। क्या बोलते हो, फटाफट से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे फटाफट से, bit fast bit fast bit fast, जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे सुंदर से प्यारे से कमेंट करते हुए बताएंगे। सभी को क्लियर हुआ, मजा आया, मजा आया कि नहीं आया, जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे क्या अब किसी को यहाँ पे कोई ऐसा मेरा जिगर का टुकड़ा है जिसको ये करेक्टरिस्टिक समझ में ना आए? आज के बाद तुमको कभी ना इसमें दिक्कत नहीं आने दूंगा ना, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में कभी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। तो गर्दा उड़ा के आना एग्जाम में। चलो आगे चलते हैं दोस्तों यहाँ पे और देखते हैं। यहाँ पे नोट लिखा हुआ है, और जितने भी मेरे नोट होते हैं, चाहे वो दस का हो चाहे पचास का हो, वो बहुत काम के होते हैं ना। तो अब देखो नोट में क्या लिखा है कि silicon diode is most widely preferred as compare to the germanium diode, है ना। इसका रीजन क्या है, इसका देखो रीजन क्या होता है, इसका एक तो ये रीजन होता है कि यहाँ पे जो जर्मेनियम डायोड है, जर्मेनियम डायोड में आपका जो लीकेज करंट होता है बेटा वो कैसा होता है, लेस लीकेज करंट होता है, ठीक है। और यहाँ पे इसका जो आपका सॉरी सिलिकॉन डायोड का जो लीकेज करंट होता है वो कम होता है, और सिलिकॉन डायोड की जो टेम्परेचर वियरिंग कैपेसिटी है कैसी होती है आपकी, हाई आपकी टेम्परेचर वियरिंग कैपेसिटी होती है, ठीक है। अब आप कह सकते हैं कि सर कोई सा भी यूज कर लो, हमें क्या फर्क पड़ता है। देखो बेटा फर्क बहुत पड़ता है। सिलिकॉन डायोड के लिए, सिलिकॉन डायोड के लिए जो आपका कट इन वोल्टेज है, कट इन वोल्टेज कितना है हमारे पास में, 0.7 है आपका, ठीक है। और जर्मेनियम डायोड के लिए कट इन वोल्टेज कितना है हमारे पास में, कट इन वोल्टेज है आपका 0.3 वोल्ट है ना। तो अब यहाँ पे ये बताओ डायोड आप क्या चाहते हो, जल्दी ऑन हो या फिर आपका आराम से आराम से ऑफ मतलब ऑन होता जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता हमको। ऑफकोर्स आप मेरे लाल यही चाहोगे ना कि यहाँ पे आपका जो डायोड है ये क्या जल्दी से जल्दी ऑन हो। तो ये जो वोल्टेज हमारा ये वाला वोल्टेज है ना, ये कहाँ पे खर्च होगा हमारा, बैरियर पोटेंशियल के लिए खर्च होगा हमारा ये वाला वोल्टेज है ना। तो ये जो कट इन वोल्टेज है, कट इन वोल्टेज जितना कम होगा हमारा, ये वाला जो टाइम पीरियड है उतना ही कम होगा कि नहीं होगा, बोलो हाँ है ना। तो ये वाला जो टाइम पीरियड है वो किसके लिए कम होगा, इसके लिए कम होगा कि नहीं होगा। तो यहाँ पे जो जर्मेनियम डायोड है इसकी कंडक्शन स्टेट पहले आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी, बोलो हाँ है ना। अगर तुम्हारे पास में मैंने एक सिलिकॉन डायोड दिया, दूसरा जर्मेनियम डायोड दिया, तो यहाँ पे कंडक्शन स्टेट किसकी पहले आएगी, जर्मेनियम की आएगी कि नहीं आएगी, है ना। तो हमेशा याद रखना ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन बनेगा कि यहाँ पे कंडक्शन स्टेट पहले किसकी आएगी अगर दोनों फॉरवर्ड वाइज में लगा दिया जाए, है ना। तो अगर यहाँ पे बोथ डायोड अगर फॉरवर्ड वाइज में लगा दिए जाए।
तो यहाँ पे नोट करके लिखेंगे, if if both diode in forward bias, if both diode in forward bias then germanium diode conduct first, germanium diode conduct first, ठीक है, conduct first. Very very important concept है ना, यहाँ पे मजा आ जाएगा अगर ये वाला कॉन्सेप्ट पूछ लिया गया तो, ठीक है। और इसका रीजन क्या होगा आपका, कट इन वोल्टेज होगा। चलो आगे बढ़ते हैं गाइस यहाँ पे और आगे बढ़ के देखते हैं दुनिया में क्या है। अब इसके ऊपर यहाँ पे डायोड किया तो आप कहेंगे सर डायोड के ऊपर क्वेश्चन हो जाए तो मजा ही आ जाए। चलो डायोड के ऊपर क्वेश्चन करते हैं अपन लोग, ठीक है। तो डायोड के ऊपर क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास में डिटरमाइन वी नॉट, ये आपको निकालना है यहाँ से, और ये SSC JE में ही आया हुआ है, ठीक है, SSC JE में ही गाइस ये आया हुआ है। यस मेरे लाल। चलो, और जो डायोड है हमारा, अज्यूम डायोड कैसा है आपका, डायोड आपका आइडियल डायोड है, ठीक है। ये एग्जाम में लिखा रहेगा कि डायोड हमारा आइडियल है कि नहीं है आपका, ठीक है। आइडियल डायोड का मतलब होता है कि कट इन वोल्टेज कितना हो जाएगा गाइस, जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलो अब बताएंगे फटाफट से यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन का आंसर। तो यहाँ पे सभी लोग देखेंगे ध्यानपूर्वक, जिनको आता है वो भी और जिनको नहीं आता है वो भी, है ना। चलो देखेंगे। अब देखो कभी भी इस तरीके का क्वेश्चन हो आपका, है ना, कभी भी गाइस इस तरीके का क्वेश्चन हो, सबसे पहले यहाँ पे क्या कीजिएगा, ये आपको यहाँ पे टू ओम के अक्रॉस आपको देखा गया है ना। अब देखो यहाँ पे हायर पोटेंशियल और लोअर पोटेंशियल देख लीजिए। तो यहाँ पे हायर पोटेंशियल आपका कहाँ पे आ रहा है, हमारा एनोड पे आ रहा है, ये कहाँ पे आ रहा है, लोअर पोटेंशियल कैथोड पे आ रहा है। तो इसका मतलब हमारा जो डायोड है, तो डायोड यहाँ पे कैसे लगा हुआ है गाइस सर्किट में, डायोड आपका फॉरवर्ड वाइज में लगा हुआ है आपका, कैसे लगा है, फॉरवर्ड वाइज में। और फॉरवर्ड वाइज में डायोड कैसे काम करता है, एज ए शॉर्ट सर्किट की तरह काम करता है, करता है कि नहीं करता है ना। तो डायोड को यहाँ पे किससे रिप्लेस कर दीजिएगा, शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस कर दीजिएगा। तो ये हमारा जो डायोड है गाइस किससे रिप्लेस हो गया, शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस हो गया। हम्म, तो डायोड आपका क्या हो गया गाइस, शॉर्ट सर्किट हो गया। और यहाँ पे जो सर्किट है उसको एज इट इज बना लीजिएगा बस। अब देखिए ये सिंपल किसका क्वेश्चन बन गया, नेटवर्क का क्वेश्चन बन गया कि नहीं बोल गया, बोलो हाँ या ना। Now it is a simple network question. Ten, ये कितना हमारे पास में, अच्छा ये भी टू है, तो ये भी हमारे पास में टू, ये भी टू हो गया, ये भी टू हो गया, ठीक है। ये माइनस और प्लस, ये वी नॉट, ये कितना हमारे पास में फाइव। एक काम करो, यहाँ का नोड वोल्टेज कितना ले लीजिए, वी एक्स मान लीजिए अभी, ठीक है। और ये जो वी एक्स है, वी एक्स यहाँ पे किसके इक्वल है हमारा, सॉरी जो हमारा वी नॉट होगा आपका, वी नॉट, तो वी नॉट किसके इक्वल होगा गाइज आपका, माइनस ऑफ वी एक्स के इक्वल होगा। तो जो भी निकलेगा उसको उल्टा कर दीजिए। चलो नोडल लगा दीजिए, तो नोडल लगाएंगे कितना आ जाएगा, V X minus ten divided by कितना आ जाएगा टू।
और यहाँ पे ये वाला कितना आ जाएगा आपका वी एक्स बाई टू, और ये कितना आ जाएगा हमारे पास में V x minus five divided by two is equal to zero. बस आपका एलसीएम कितना आ गया, टू एलसीएम आ गया, एक दो तीन, है ना। तो कितना आ गया हमारे पास में, जो वी एक्स है, वी एक्स इजकल टू कितना है तीन, और ये पंद्रह पाँच तीन पंद्रह, फाइव वोल्ट है ना। तो यहाँ पे जो वी नॉट है कितना आ गया आपके पास में, माइनस ऑफ फाइव वोल्ट आ गया, ठीक है। बोलो हाँ है ना, बढ़िया, मजा आया कि नहीं आया यार, ये काका निकाल रहा है, ठीक है, ठीक है कि नहीं है, ठीक है, सभी को क्लियर हुआ? जल्दी से एक बार बताएं कमेंट करके प्यारे से सुंदर से, क्वेश्चन सभी को क्लियर हो गया? चलो बढ़िया, <clears throat> आगे चलते हैं गाइस और यहाँ पे एक और क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, एक और क्वेश्चन कंसीडर करेंगे यहाँ पे। SSC JE में ही आया हुआ है गाइस ये, determine V naught and I, ठीक है, if diode is non ideal. चलो देखो यहाँ पे, चलो बताएंगे फटाफट से विद इन द वन सेकेंड, है ना, वन सेकेंड में इसका आंसर बताएंगे सभी लोग जल्दी से guys, within the one second answer बताइएगा क्या होगा राइट ऑप्शन। सॉरी ऑप्शन तो मैंने दिया ही नहीं आपको, है ना, within the one second guys option बताएंगे सभी लोग। देखो कोई बात नहीं, मैं बता दूं, है ना, यहाँ पे टाइम थोड़ा सा सेव हो जाएगा। देखो यहाँ पे हमारा जो डायोड है, डायोड कैसा आपका नॉन आइडियल डायोड है ना, तो नॉन आइडियल डायोड है तो सिलिकॉन के लिए जो कट इन वोल्टेज है कितना होता है हमारे पास में, 0.7 होता है। तो 0.7 से क्या करेंगे, इसको आप रिप्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे आपके पास में जो सिंपल सर्किट इसको बना लीजिएगा, तो ये कितना हो गया हमारे पास में लाइक दिस, इस तरीके से, है ना। तो ये कितना हो गया आपका यहाँ पे सिंपली इसको रिप्लेस कर दीजिएगा किसके बाद में, 0.7 से रिप्लेस कर दीजिएगा। तो ये हमारे पास में कितना हो गया गाइस 0.7, ठीक है। ये हमारे पास में आउटपुट वोल्टेज वी नॉट, और यहाँ पे अच्छा जो करंट है यहाँ पे दे रखा है आपको ये वाला, और ये करंट हो गया हमारे पास में, और ये हमारे पास में कितना हो गया 40 वोल्ट हो गया। तो आउटपुट हमारा पैरेलल में कैसा होता है, इक्वल होता है, तो आउटपुट वोल्टेज कितना हो गया हमारे पास में गाइस 0.7 वोल्ट आ गया, ठीक है। डायरेक्ट यहाँ पे मिलेगा आपको, तो 0.7 आ गया। करंट का वैल्यू कितना हो जाएगा guys, potential difference divided by resistance, तो कितना आ गया 40 minus 0.7 divided by one K, ten to the power three कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे कितना आ जाएगा इसे, ये आ गया आपके पास में 39.3 मिली एम्पियर, ये हमारे पास में करंट आ गया। चलो एक बार आ, सभी मेरे लाडले प्यार से कमेंट करके बताएंगे। अब अगर डायोड का कोई क्वेश्चन आएगा तो गर्दा उड़ा के आओगे एग्जाम में, सभी मेरे लाडले एक बार प्यार से बताएंगे। अगर डायोड का कोई क्वेश्चन आया तो गर्दा गर्दा उड़ा के आओगे।
<clears throat> सभी लोग एक बार प्यार से जल्दी से बताएँगे, और ना प्यार से बताने के साथ साथ में प्लीज एक बार फटाफट से प्यार से लाइक कर देंगे सभी लोग। सब गर्दा उड़ा के आओगे ना, गेम ओवर, <laughs> खल्ला स्केल खत्म, टाटा बाय बाय। चलो आ, आगे चलते हैं गाइस, और डायोड में देखिए लास्ट यहाँ पे एक चीज और बची छोटी सी, इसका रिप्रेजेंटेशन। तो डायोड में गाइस देखिए यहाँ पे डीसी रिप्रेजेंटेशन और एसी रिप्रेजेंटेशन। तो जो डीसी हमारा रिप्रेजेंटेशन होता है डायोड का, डीसी रिप्रेजेंटेशन है ना, तो जो डीसी रिप्रेजेंटेशन होता है वो क्या होता है गाइस डायोड में। तो देखिए हमारे पास में जो डायोड है, तो डायोड में डीसी रिप्रेजेंटेशन किससे हम यहाँ पे दिखाते हैं, कट इन वोल्टेज और डायोड के साथ में, ठीक है। दूसरा होता है गाइस इसका एसी रिप्रेजेंटेशन। तो जो एसी रिप्रेजेंटेशन होता है गाइस आपका, एसी रिप्रेजेंटेशन में हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसके साथ में एक रेजिस्टेंस दिखाते हैं, ठीक है। एसी में क्या दिखाते हैं, एक इसका रेजिस्टेंस दिखाते हैं। लेट it be कितना हो गया हमारे पास में, आरएफ हो गया, ठीक है। तो ये इसका एसी रिप्रेजेंटेशन होता है, इसका डीसी रिप्रेजेंटेशन होता है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और अगले देखते हैं अगला टॉपिक हमारे पास में क्या है। तो अगला टॉपिक है गाइज आपका, अगला टॉपिक हमारे पास में रेक्टिफायर। और जो रेक्टिफायर है गाइज, रेक्टिफायर से एटलीस्ट आप दो से तीन क्वेश्चन मान लीजिए, है ना। हर साल रेक्टिफायर से SSC JE में दो से तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। रेक्टिफायर, तो सबसे पहले अगर अपन देखें कि रेक्टिफायर क्या होता है, तो रेक्टिफायर हमारा डिवाइस है जो कि क्या करता है, that can convert AC into pulsating DC. इस पे यहाँ पे गौर फरमाएँगे ना, इसीलिए मैंने क्लियर लिखा भी है कि हमारे जो रेक्टिफायर है, रेक्टिफायर क्या करते हैं, एसी को पल्सेटिंग डीसी में काम कन्वर्ट करते हैं। हालाँकि आइडियली क्या होना चाहिए कि हमारा जो एसी, एसी को डीसी में कन्वर्ट करना चाहिए, बट यहाँ पे फैक्ट क्या होता है, it convert AC into pulsating DC, ठीक है। अब देखो हमारे पास में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डायोड होते हैं। तो सबसे पहले अपन लोग यहाँ पे स्टडी करेंगे किसके बारे में, हाफ वेव रेक्टिफायर के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो डायोड है आपका हाफ वेव रेक्टिफायर, सभी लोग बहुत ध्यान से समझेंगे। तो अब देखो यहाँ पे जो हाफ वेव रेक्टिफायर है, तो इनपुट साइड पे अपन ने क्या यूज किया है आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है ना। इनपुट साइड पे क्या यूज किया गाइस, यहाँ पे जो हमारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है इसको यूज किया है, ठीक है। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यहाँ पे अपन यूज करते हैं, ठीक है, जिससे यहाँ पे सेफ ऑपरेटिंग वोल्टेज हमारा जा सके। अब देखिए यहाँ पे <clears throat> ये हमारा डायोड हो गया, आप चाहे तो डायरेक्टली इसको किससे रिप्लेस करते हैं, यहाँ पे सोर्स से भी रिप्लेस कर सकते हैं, नो इश्यू है ना। यहाँ पे आप डायरेक्टली इसको जो सोर्स है सोर्स से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। और हमारा जो V है, V का वैल्यू क्या है, V is given by V M sine omega T, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे ये हमारे पास में इनपुट हो गया और ये हमारे पास में क्या हो गया गाइज आपका आउटपुट हो गया, ठीक है। चलो अब ध्यान से देखेंगे इसकी वेव फॉर्म को ध्यान से देखेंगे, आज के बाद कभी आपको दिक्कत समस्या परेशानी नहीं आएगी किसी भी वेव फॉर्म में। तो सभी लोग ध्यान से देखेंगे कि वेव फॉर्म जो हमारी ड्रॉ कैसे की जाती है, ठीक है। तो ध्यान से देखिए guys, how to draw the wave form. तो अब देखिए यहाँ पे हमारे पास में ये आ गई आपके पास में वेव फॉर्म।
तो अब देखो हमारे पास में जो इनपुट है, इनपुट कैसा है, साइनोसोइडल है ना। इनपुट कैसा हमारे पास में, साइनोसोइडल इनपुट है। तो यहाँ से अपन ने क्या लिया, एक कंप्लीटली हाफ साइकिल ले लिया। छापने पे ध्यान मत देना, समझने पे ध्यान देना, ठीक है। तो ये जीरो हो गया, ये मेरा पाई हो गया, और ये कितना हो गया गाइज आपका, ये टू पाई हो गया। तो ये पॉजिटिव हो गया, ये हमारा निगेटिव हो गया, ठीक है। और यहाँ पे क्या ले लीजिए, ये आपका ले लिया आपने आउटपुट वोल्टेज, ठीक है। नाउ <clears throat> अब देखिए यहाँ पे केस वन, तो केस वन में यहाँ पे देखिए अपन क्या देखेंगे, case one, so when anode is positive with respect to cathode, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में डायोड कहाँ पर है आपका, जीरो से पाई के बीच में, है ना। हमारा जो कंडक्शन टाइम पीरियड है वो कहाँ पे आपका, जीरो टू पाई। तो जीरो टू पाई के बीच में हमारा डायोड है। चलो देखो, तो जीरो टू पाई के बीच में है, इसका मतलब यहाँ पे क्या आया, ये पॉजिटिव कहाँ गया बेटा, यहाँ आ गया, और निगेटिव कहाँ गया हमारा, यहाँ आ गया, है ना। ये पॉजिटिव कहाँ पे कनेक्ट हुए, डायोड के एनोड पे, और ये निगेटिव कहाँ पे कनेक्ट हो गया, डायोड के कैथोड पे। तो इन दिस रीजन, इस रीजन में हमारे पास में जो डायोड है आपका एनोड से पॉजिटिव कैसे काम करेगा आपका, फॉरवर्ड बाइस। और फॉरवर्ड बाइस का मतलब होता है आपका on switch, on switch is nothing but short circuit की तरह ही काम करेगा, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे जो मेरा डायोड है गाइस, डायोड कैसे हो गया guys, diode act as short circuit, है ना, लाइक दिस। इस तरीके से क्या हो गया हमारा शॉर्ट सर्किट हो गया। तो जब डायोड हमारा क्या हो गया गाइस, यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो गया, तो यहाँ पे देखो ना, ये जो आउटपुट वोल्टेज है, ये वाला आउटपुट वोल्टेज किसके इक्वल होगा, यहाँ पे इनपुट वोल्टेज के इक्वल होगा कि नहीं होगा, पैरेलल वोल्टेज एक जैसा होता है ना। यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो गया बेटा, तो ये जो यहाँ का आउटपुट वोल्टेज किसके इक्वल होगा, मेरे इनपुट वोल्टेज के इक्वल इक्वल होगा कि नहीं होगा, बोलो हाँ है ना। तो अब देखिए यहाँ पे हमारे किसके इक्वल आ गया, इनपुट वोल्टेज के इक्वल आ गया, है ना। तो यहाँ पे देखिए जीरो से पाई के बीच में ये हमारा किसके इक्वल आ गया, इनपुट वोल्टेज के इक्वल आ गया। तो ये जीरो हो गया और ये हमारा कितना हो गया, पाई हो गया। इसको थोड़ा सा अच्छे से बना देता हूँ मैं। सो, यहाँ पे देखिए कितने आ गया आपका, जीरो और पाई के बीच में हमारा आ गया। So this is zero, this is pi. तो यहाँ पे एक साइकिल के लिए क्या मिल गया हमको, जो आउटपुट वोल्टेज है वो देखने के लिए मिल गया। नाउ अब यहाँ पे देखिए जैसे हमारे पाई पॉइंट पर आया ना, जैसे कहाँ पे गाइस आएगा आपका ये पाई पॉइंट पर आया। So after this pi point ये कहाँ पे चला गया, निगेटिव में चला गया ना। आफ्टर दिस पाई पॉइंट कहाँ पे गया, निगेटिव में चला गया। तो जैसे निगेटिव में गया यहाँ पे आपकी जो पोलरिटी चेंज हो जाएगी, ये पॉजिटिव हो गया, ये निगेटिव हो गया हमारा। तो यहाँ पे जो हमारा सेकंड कंडीशन है, सेकंड कंडीशन, ठीक है। तो अब देखो सेकंड कंडीशन में कितना हो जाएगा आपका, now anode is negative with respect to cathode. अब डायोड यहाँ पे कैसे काम करेगा बताओ, डायोड यहाँ पे ओपन सर्किट की तरह काम करेगा ना, ओपन सर्किट की तरह, बोलो हाँ या ना। तो अब यहाँ पे ये कितना हो गया गाइस, ओपन हो गया। ये क्या हो गया यहाँ पे ओपन हो गया, लाइक दिस, है ना, ओपन हो गया यहाँ से ओपन सर्किट। क्या कोई करंट फ्लो हो पाएगा हमारा, करंट आपका कोई फ्लो नहीं हो पाएगा। करंट अगर कोई फ्लो नहीं हो पाएगा तो आउटपुट कितना हो गया, जीरो हो गया कि नहीं हो गया, बोलो हाँ या ना। आउटपुट कितना हो गया, जीरो हो गया। तो अब इसके बीच में हमें कोई भी आउटपुट यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। कहाँ से, पाई से लेके टू पाई के बीच में, कहाँ से लेके, पाई से लेके टू पाई के बीच में। तो आउटपुट वोल्टेज हमारा जीरो हो गया, ठीक है। और ये जो पीक वैल्यू है, कौन सी वैल्यू हमारी, ये मैक्सिमम वैल्यू है।
अब उसके बाद में अगेन टू पाई के बाद साइकिल रिपीट होगा, तो यहाँ पे हमारी जो वेव फॉर्म है, वेव फॉर्म भी क्या होती जाएगी आपकी, रिपीट होती जाएगी आपकी, है ना, हर एक साइकिल के लिए। तो यहाँ पे एक पूरी साइकिल में से आउटपुट कितने का मिला हमको, एक आउटपुट साइकिल जो हमारे जीरो से पाई के बीच में मिला, यानी कि हाफ साइकिल में मिला, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, हाफ वेव रेक्टिफायर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हाफ वेव रेक्टिफायर बोलते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर के आउटपुट वोल्टेज की। तो यहाँ पे जो हमारा आउटपुट वोल्टेज होगा वो क्या होगा आपका, एवरेज आउटपुट वोल्टेज, है ना। तो एवरेज आउटपुट वोल्टेज, क्योंकि डीसी है ना, तो एवरेज आउटपुट वोल्टेज। अब देखो यहाँ पे किसी भी चीज का एवरेज कैसे निकालते हैं ना, तो यहाँ पे जो एवरेज होता है हमारा कैसे निकालते हैं guys, average simply divided by average कैसे निकालते हैं, area divided by the time period, है ना, ऐसे ही निकालते हैं कि नहीं निकालते हैं ना। अब इसके लिए डेरिवेशन नहीं करेंगे अपन, तो यहाँ पे हमारे पास में जो वी नॉट होता है कितना होता है guys, it is given by V M by pi, ठीक है, कितना होता है गाइस आपका वी एम बाय पाई। आप चाहो तो इसको करंट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं ना, करंट के फॉर्म में भी लिख सकते हो। करंट कितना हो जाएगा हमारा, it is given by I M by pi, okay, current के फॉर्म में भी आप इसको लिख सकते हैं, नो इश्यू। और यहां से इसका जो आरएमएस वोल्टेज हो जाएगा, आरएमएस वोल्टेज, तो वीआरएमएस कितना होगा guys, so VRMS is given by V M by pi, ये हमारे पास में कितना हो जाएगा, आरएमएस वोल्टेज हो जाएगा आपके पास में, ठीक है। और जो आउटपुट पावर होगी हमारे पास में, आउटपुट पावर कितनी होगी लोड के across, it is given by V R M S into I R M S. I R M S का वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा guys, it is nothing but I R M S कितना हो जाएगा हमारे पास में, V R M S by load आपका जो भी दे रखा है, अगर आर लोड है तो आर ले लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे आपके पास में कितना निकल गया, आउटपुट पावर निकल के आ गया, ठीक है। लेकिन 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 देखो है ना, ये जो आपका हाफ वेव रेक्टिफायर है ना, इसकी बहुत सारी डीमेरिट होती है ना। तो जनरली प्रैक्टिकल के मतलब अगर प्रैक्टिकली हम देखें तो प्रैक्टिकली ये आपका एप्लीकेशन में यूज नहीं किया जाता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो रिपल फैक्टर होता है ये काफी हाई होता है। रिपल फैक्टर, आप कहेंगे सर ये क्या वाला है, बेटा बस थोड़ा सा वेट कीजिए, अभी रिपल फैक्टर आपको शानदार तरीके से बताऊंगा। तो रिपल फैक्टर इसका कैसा होता है, रिपल फैक्टर आपका हाई होता है इसका, है ना। और यहाँ पे जो हमारी इफिशियंसी होती है, इफिशियंसी क्या होती है गाइज, इसकी लो होती है। और यहाँ पे तीसरा है हमारा ट्रांसफर यूटिलाइजेशन फैक्टर TUF, तो ट्रांसफर यूटिलाइजेशन फैक्टर भी क्या होता है, लो होता है। Ask in the SSC JE, SSC JE 2021, ठीक है, 2021 में पूछा गया था कि what is the transformer utilization factor of the half wave rectifier, तो आपका लो होता है। अभी इसकी प्रैक्टिकल वैल्यू भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलो एक बार बताएंगे सभी मेरे लाल, कैसा लगा, मजा आया, धुआं धुआं हुआ सारी चीजें, एक बार जल्दी से बताएंगे प्यार से, यहाँ पे सारी चीजें धुआं धुआं हुई, सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हुई, एक बार जल्दी से, है ना, प्यार से कहते हैं हमको, प्यार से engineers adda वाले, जल्दी से बताएंगे यार एक बार, है ना, प्यार से यहाँ पे, उसके बाद फिर आगे बढ़ूं मैं जल्दी से। Bit fast guys, bit fast, जल्दी से बताएंगे, मजा आया?
अच्छा sorry sorry sorry, V M by two, गलती से पाई लिख दिया ना, वी एम बाई टू, मुंह से तो मैंने क्या बोला था आपको, टू ही बोला था ना, गलती से प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया वहां पे। चलो <clears throat> आगे चलते हैं गाइज यहाँ पे और नेक्स्ट देखते हैं अपन लोग किसको, सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर को, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास में जो रेक्टिफायर है वो कौन सा रेक्टिफायर है, सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर। अब देखो जो सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर है बेटा, सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे जो सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर होता है, सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर को अपन लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम कौन सा ट्रांसफार्मर यूज करते हैं, जो सेंटर टैप ट्रांसफार्मर होता है, सेंटर टैप ट्रांसफार्मर को अपन यूज करते हैं। अब यहाँ पे से सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर क्या करता है, देखो जो सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर होता है ना, तो यहाँ पे जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है इसकी ना, सेकेंडरी वाइंडिंग, तो ये जो सेकेंडरी वाइंडिंग हमारी सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर की, ये क्या करती है, it divide the input voltage यानी कि secondary voltage into the two equal parts, है ना। हमारे पास में जो सेंटर टैप्ड वाइंडिंग होती है आपकी, सेंटर टैप्ड वाइंडिंग, ठीक है, तो ये क्या करता है, it divide, so it divide the voltage, it divide the voltage in two equal magnitude, in two equal magnitude but opposite in phase, but opposite in phase, ठीक है, opposite in phase, opposite in phase। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे, ओके। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिएगा ये हमारे पास में V क्या है, इनपुट वोल्टेज है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा ये V by two और ये भी कितना हो जाएगा आपका V by two. So let it be ये वोल्टेज VA मान लीजिए और ये क्या मान लीजिए VB मान लीजिए, है ना। तो यहाँ पे हमारे पास में क्या होगा, VA is equal to VB होगा, लेकिन अपोजिट किस में होगा आपका, फेज में होगा आपका, ठीक है। So this is the function of the centre tapped winding of the transformer, also ask in the SSC JE, ठीक है ना। अब यहाँ पे सेंटर टैप जो आपका full wave centre tap transform rectifier transformer, sorry आपका जो फुल वेव रेक्टिफायर है, तो इसमें पहला हमारे पास में कौन सा है, सेंटर टैप्ड है। तो यहाँ पे अपन कितने डायोड का यूज करते हैं, दो डायोड का यूज करते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे अपन लोग इसका वेव फॉर्म देखते हैं। चलो तो इसका गाइस देखिए वेव फॉर्म कैसे बनेगा। हम्म, तो सबसे पहले अपन यहाँ पे क्या करेंगे, इनपुट साइकिल को ले लीजिएगा फटाफट से, और इनपुट हमारे पास में क्या है, साइनोसोइडल आपका सप्लाई है, और यहाँ पे क्या ले लीजिए, आउटपुट ले लीजिए। तो यहाँ पे देखेंगे सभी लोग, हम्म, ये हमारा पॉजिटिव, ये हमारा निगेटिव हो गया, ठीक है, जीरो पाई टू पाई। तो यहाँ से पॉजिटिव हाफ साइकिल है ना, तो यहाँ पे जब हमारा व्हेन जीरो टू पाई, तो जीरो टू पाई के बीच में अगर आप देखोगे तो जो डायोड डी वन है, डी वन कैसे काम करेगा, एज ए फॉरवर्ड वाइज की तरह काम करेगा, और ये पॉजिटिव सप्लाई है तो आपका डी टू के अक्रॉस कैसा चला जाएगा, हमारा निगेटिव चला जाएगा, है ना। तो यहाँ पे डायोड डी टू कैसे काम करेगा, एज ए रिवर्स वाइज की तरह काम करेगा। तो अब यहाँ पे हमारे पास में जीरो से पाई के बीच में आपको क्या देखने को मिलेगा, जो आउटपुट वोल्टेज है वो देखने को मिलेगा, है ना। सो जीरो से लेके पाई के बीच में।
सो जीरो से लेके पाई के बीच में आपको यहाँ पे क्या देखने को मिला, आउटपुट वोल्टेज। और यहाँ से जीरो से पाई के बीच में कौन कंडक्ट कर रहा है हमारा, जो डायोड डी वन है, डायोड डी वन कंडक्ट कर रहा है, यानी कि डायोड डी वन हमारा कैसा है, ऑन, और डायोड जो डी टू है ये क्या है हमारा, ऑफ है आपका, ठीक है। नाउ अब जैसे ही हमारी सप्लाई कहाँ पे गई, निगेटिव में गई, सेंटर टैप ट्रांसफार्मर क्या करेगा, V is equal to minus of B B. तो अब यहाँ पे ये जो वी ए है ये कैसा हो जाएगा, निगेटिव, और वी बी कैसा हो जाएगा यहाँ पे पॉजिटिव। है। डायोड डी टू कैसे में आ गया मेरे लाल, फॉरवर्ड बायस में आ गया, और डायोड डी वन किसमें पहुंच गया, रिवर्स बायस में पहुंच गया। तो इन दिस केस यहाँ पे आपका है ना जीरो टू सॉरी पाई से लेके टू पाई के बीच में, so when when pi to two pi, ठीक है, तो पाई से टू पाई के बीच में आपका जो डायोड डी वन है हमारा रिवर्स बायस में हो गया, यानी कि ऑफ सर्किट की तरह काम करेगा आपके पास में, ठीक है। So it act as a reverse bias condition. और जो डायोड डी टू है ये कैसे काम करेगा, as a forward bias condition की तरह काम करेगा, ठीक है। चल अब यहाँ पे देखिएगा, तो यहाँ से हमारा ये आउटपुट मिला। सो डायोड हमारा जो डी वन है ये कैसे हो गया, अब इस केस में ऑफ हो गया हमारा, और डायोड डी टू कैसे हो गया हमारा, इस केस में ऑन हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे जो हमको आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है वो कंप्लीट साइकिल के लिए मिल रहा है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है ना। यहाँ पे आपको जो आउटपुट वोल्टेज है वो किसके लिए मिल रहा है, तुम्हें कंप्लीट साइकिल के लिए मिल रहा है, इसीलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, फुल वेव रेक्टिफायर बोला जाता है, ठीक है। चल अब यहाँ पे जो सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर है गाइस, तो सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर में देखिए इसका जो एवरेज आउटपुट वोल्टेज होगा V naught, it is given by two V M by pi, two V M by pi. और यहाँ पे अगर करंट निकालना आई नॉट कैसे निकाल देंगे, नथिंग बट कितना हो जाएगा हमारे पास में वी नॉट बाय आर. और अगर करंट इसके फॉर्म में लिखना है तो डायरेक्टली इसके फॉर्म में भी आप लिख सकते हैं, नो इशू। तो this is the complete about the centre tap rectifier. अब देखिए यहाँ पे इसके क्या क्या एडवांटेजेस होते हैं। इसकी जो रिपल फैक्टर होती है गाइस, रिपल फैक्टर है ना, रिपल फैक्टर क्या होती है आपकी, लो होती है रिपल। इसकी जो इफिशियंसी है गाइस, इफिशियंसी कैसी होती है गाइस आपकी, हाई इफिशियंसी होती है। और ये यहाँ से इसका जो टी यू एफ होता है आपका ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर, ये कैसा होता है गाइस आपका, मीडियम होता है, ठीक है, मीडियम कैटेगरी में को रखा जाता है। ओके चल <clears throat> मजा आया, बताएंगे फटाफट से। स्टेप अप नहीं होगा पगले, सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर है ना, कितना समझा रहा हूँ मोहित, तब भी ऐसे बच्चों जैसी बातें करते हो। सर पानी पी लो, नहीं कोई जरूरत नहीं है पानी पीने की, यहाँ पे सारी चीजें ठीक है। एक बार फटाफट से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे, मजा आया, सब कुछ धुआं धुआं हुआ कि नहीं हुआ, जल्दी से बताओ ना, फिर उसके बाद आगे बढ़े यहाँ पे, क्योंकि पूरा रिवाइज कराना है एकदम है यार। रजनीकांत की स्टाइल में कमेंट करो ना जल्दी से ना, ताबड़तोड़ तरीके से ना, सो that यहाँ पे फिर मैं आगे बढ़ूं जल्दी से।
बिट फास्ट बिट फास्ट, जल्दी से बताओ यार। ओके आगे चलते हैं दोस्तों, और नेक्स्ट है मेरे पास में क्या, shunt sorry full wave bridge rectifier. भैया मतलब इससे तो अलग ही नाता है, है ना, चाहे दुनिया छूटे एग्जामिनर की लेकिन ये ना छूटे, है ना, चाहे जग छूटे माही मेरा, लेकिन यहाँ पे क्या हो, फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर ना छूटे, है ना। यहाँ से क्वेश्चन आपका आना ही आना है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आना है, ठीक है। चलो तो जो ब्रिज रेक्टिफायर है गाइस, ब्रिज रेक्टिफायर में हम कितने डायोड यूज करते हैं, चार डायोड यूज करते हैं। कितने, चार एकम चार, है ना। तो चार डायोड यहाँ पे, अरे रुको जा मेरे लाल, थोड़ा तसल्ली कर ले, आई हैवंट कंप्लीटेड, है ना, अभी मैंने कंप्लीट नहीं किया है, काहे परेशान है ना। जब डायोड का भी यूनिट होगा ना खत्म, तो वादा है तुझसे मेरा गाइस, तुमसे दोस्त, वादा रहा तुझसे, इसमें कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जिसको तुम पुटअप कर पाओ, है ना। And I will guarantee you कि after the completion of diode unit, है ना, तुम्हारी बल्ले बल्ले हो जाएगी। थोड़ा सा यहाँ पे क्या रखो ना, तसल्ली रखो, है ना, तसल्ली रखो। जैसे देखो मोहित भी कह रहा है, पता है तुम लोगों की प्रॉब्लम क्या है, तुम लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि तुम्हें जो पढ़ाया जा रहा है तुम उस पर वो ही नहीं करते, फोकस नहीं करते ना, तुम दूसरी चीज पे ज्यादा फोकस करते। रिस्पेक्ट व्हाट यू हैव, जो चल रहा है उस पर फोकस करो, जो अभी नहीं चल रहा है वो आगे डेफिनेटली आएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट आएगा, है ना। तो इसमें थोड़ा सा अमल करो। चलो अब देखो यहाँ पे, तो ये जो डायोड रेक्टिफायर है इसके बारे में अपन लोग बात कर लेते हैं। देखो तो अब यहाँ पे हमारे पास में चार डायोड लगे हुए हैं आपके इस तरीके से ना। अब यहाँ पे अपन ने क्या दिया, इनपुट साइकिल दिया, तो इनपुट हमारा क्या है, एसी, तो लाइक दिस इस तरीके से अपन ने यहाँ पे इनपुट दिया। हम्म, तो फटाफट से एक बार मैं एसी ले लूँ, एसी एसी, ठीक है, यहाँ पे ब्लैक ले लिया, ब्लैक बॉय, तो यहाँ पे एसी अपन ने दिया, ये इनपुट साइकिल, ये पॉजिटिव ये निगेटिव है ना। चलो यहाँ पे फटाफट से मैं साथ साथ में क्या करूँ, यहाँ पे इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है इसको भी प्लॉट करता जाऊंगा, तो सो दैट तुमको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो इसको मैंने ऊपर उठा के टांग दिया। अब देखो यहाँ पे अपन ने क्या किया, ये हमारे पास में क्या है, पॉजिटिव साइकिल है, सॉरी इनपुट साइकिल है हमारे पास में, ये पॉजिटिव और निगेटिव है ना। और यहाँ से क्या निकालना है हमने, आउटपुट वोल्टेज निकालना है, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे ये जब पॉजिटिव साइकिल है ना, तो जब पॉजिटिव साइकिल है गाइज यहाँ पे, तो पॉजिटिव साइकिल में देखो है ना, पॉजिटिव साइकिल, तो हमारा ये पॉजिटिव कहाँ पे आया, यहाँ पे आया ना, लाइक दिस, इस तरीके से पॉजिटिव आया। तो ये पॉजिटिव देखो कहाँ पे गया, डायोड डी वन के एनोड पे, और ये निगेटिव कहाँ गया हमारा, डायोड डी थ्री के कैथोड पे, है ना। और इसका उल्टा कहाँ पे मिल रहा है, डी टू और डी फोर पे मिल रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जीरो से पाई के बीच में, है ना, जीरो टू पाई, तो जीरो टू पाई के बीच में हमारा जो डायोड डी वन है आपका और डायोड डी थ्री है, ये कैसे काम करेंगे, एज ए फॉरवर्ड वाइज की तरह काम करेंगे। और जबकि यहाँ पे डायोड डी टू और डी फोर ये कैसे काम करेंगे गाइज, आपके रिवर्स वाइज की तरह काम करेंगे, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ पे, तो पॉजिटिव साइकिल में कौन से कौन से डायोड ऑन होंगे हमारे जीरो से पाई के बीच में, सो जीरो से पाई के बीच में यहाँ पे आपका जो डायोड है हमारा D1 और D3, तो D1 और D3 कैसे काम करेंगे, एज ए ऑन स्विच की तरह काम करेंगे, ठीक है। नाउ उसके बाद में यहाँ पे समय बदला, वक्त बदला, उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे हमारा निगेटिव साइकिल आया। निगेटिव साइकिल में ये निगेटिव आया, ये पॉजिटिव आया। ये निगेटिव देखो कहाँ पे कनेक्ट हुआ, यहाँ पे, तो निगेटिव कहाँ पे आया हमारा, डायोड D2 के एंड कैथोड पे आया, और ये पॉजिटिव कहाँ गया हमारा, डायोड D4 के एनोड पे गया आपका, है ना। हेंस यहाँ पे आपका जब जीरो से पाई के बीच, पाई से टू पाई के बीच में हमारा, पाई से टू पाई, तो पाई से जब हमारे पास में कितना आएगा, टू पाई आएगा, तो आपके पास में यहाँ पे हमारा जो D1 और D3 ये कैसे हो गया गाइज आपका, रिवर्स वाइज कंडीशन में चले गए। और जबकि यहाँ पे जो D2 और D4 ये कैसे आ गया हमारे पास में, फॉरवर्ड वाइज कंडीशन में आ गए। तो हेंस यहाँ से आपका जो आउटपुट वोल्टेज है ये निकल के आ गया ना, तो जीरो से कितना आ गया हमारे पास में, ये टू पाई निकल के आ गया। सो ये भी हमारा पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो यहाँ पे साइकिल कितना मिल रहा है आपको, कंप्लीट साइकिल मिल रहा है। और ये कितना आ गया हमारे पास में, D2 और D4, तो D2, D2 और D4 हमारे कैसे काम करेंगे, एज ए ऑन स्विच की तरह काम करेंगे, ठीक है। चलो आज के अंदर SSC JE सीधा सीधा तुमको पूछा था कि यहाँ पे पॉजिटिव साइकिल में कौन कंडक्ट करेगा, निगेटिव साइकिल में कौन कंडक्ट करेगा। अब तुमको एक ट्रिक बताएं, पॉजिटिव साइकिल में हमेशा ये आपको, ये जो आपके डायगोनली एलिमेंट है ये काम करेंगे, और नेगेटिव साइकिल में ये डायगोनली एलिमेंट काम करेंगे। लेकिन अगर मान लो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन चेंज हो जाए, इसको उल्टा लगा दो, इसको उल्टा और इसको उल्टा लगा दिए, तो यहाँ पे पॉजिटिव साइकिल में ये चेंज होंगे, नेगेटिव में ये आपके जो है ऑन होंगे। तो यहाँ पे पॉजिटिव साइकिल में हमेशा आपके दो डायगोनली जो आपके डायोड है यही कंडक्ट करेंगे, और निगेटिव में भी आपके जो डायगोनली आपके डायोड है यही क्या करेंगे, आपके कंडक्ट करेंगे, ठीक है। इट इज नॉट पॉसिबल कि यहाँ पे D2 के साथ में आप D3 को कंडक्ट करा दीजिए, ठीक है। हालांकि सर्किट को अगर तोड़ मरोड़ के है ना, गुचड़ा मुचड़ा कर दो तो यहाँ पे पॉसिबल हो भी सकता है। चलो यहाँ तक क्लियर है। अब बता दोगे ना कि कौन सा रिवर्स होगा, कौन सा फॉरवर्ड वाइज होगा। आगे देखते हैं इसका आउटपुट वोल्टेज। तो यहां से गाइज इसका जो आउटपुट वोल्टेज है V naught, it is given by two V M by pi, average value of output voltage, very very important है ना, very very important guys, two V M by pi. और यहां से हमारे पास में अगर करंट निकालनी है आपने तो करंट कितना हो जाएगा, I naught is equal to V naught by R. हालांकि इसको जो करंट आई नॉट है इसको इस फॉर्म में भी मैं लिख देता हूँ, कितना हो जाएगा हमारे पास में two I M by pi, कितना हो जाएगा two I M by pi. आगे चलते हैं गाइज और फटाफट से देखते हैं इसका R M S value of output voltage. Next हमारे पास में वी आर एम एस, तो R M S value of output voltage कितना होता है गाइज आपका V M by root two, ठीक है। और यहाँ से अगर इसका आई आर एम एस निकालना है तो आई आर एम एस कितना आ जाएगा हमारे पास में V R M S divided by R. और अगर पावर निकालनी, power consumed by the load कितना आ जाएगा हमारे पास में guys V R M S into I R M S. तो ये हमारे पास में क्या निकल के आ गया, इसका जो average value of output voltage है, average value of output voltage निकल के आ गया, ठीक है। चलो, so this is all about the diode.
परफॉर्मेंस। अब आगे चलते हैं गाइस, और जिस चीज़ के लिए तुम लोग यहाँ पे बेताब हो रहे थे कि आ, सर ये यहाँ पे पीक इनवर्स क्या होता है, रिपल क्या होता है, चलो अब तुमको यहाँ पे ये सारी चीज़ें भी बताई जाएंगी, है ना। तो have the patience. Of course Darshan यहाँ पे सारी चीज़ें रिकॉर्डेड मोड में रहती है बेटा मेरी, है ना, यूट्यूब में कभी डिलीट नहीं होती। आज से दो साल पहले भी मैंने जो पढ़ाया है वो भी आपको रिकॉर्डेड मोड में मिल जाएगा। चलो यहाँ तक धुआं धुआं हुआ, बल्ले बल्ले हुई यहाँ तक, यहाँ तक कोई दिक्कत समस्या परेशानी, मेरे जिगर के टुकड़ों लाड़ लो, कोई दिक्कत समस्या परेशानी हुई यहाँ तक नहीं ना? एक बार सुंदर से प्यारे से कमेंट करेंगे थम्स अप के साथ में, अगर मजा आया था ना, सुंदर से प्यारे से कमेंट। मतलब मैंने कहा था ना आपसे कि बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स आज आपको अलग तरीके में पढ़ाऊंगा और जो आज तक समझ ना आया होगा वो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट समझ में आया होगा। चलो एक बार बताएंगे फटाफट से सारी चीजें एकदम गर्दा उड़ा के नहीं उड़ा एवरीवन, है ना। और जिसने लाइक नहीं किया मेरे जिगर के टुकड़ों, फटाफट से लाइक वाइक भी कर दो। <clears throat> मजा आया? चलो बहुत अच्छे, शाबाश, बहुत अच्छे गाइस, चलो बढ़िया, मजा आ गया। आगे चलते हैं गाइस, नेक्स्ट हमारे पास में रिपल फैक्टर। तो आज तक तुमने ना रिपल फैक्टर का मतलब क्या बताएं, इसने तुम्हारे जीवन में बड़ा आतंक मचा के रखा होगा ना, इसने तुम्हारे जीवन में इतना उत्पात मचाया होगा ना कि मैं समझ सकता हूँ ना कि कितना ये उत्पात मचाया होगा तुम्हारे जीवन में। अब देखो यहाँ पे आज रिपल फैक्टर का मैं गर्दा उड़ाता हूँ। रिपल फैक्टर बेसिकली होता क्या है, यहाँ पे देखो आपका जो इनपुट था, इनपुट क्या था, एसी था, है ना। इनपुट क्या था गाइस आपका, एसी था। अब इनपुट अगर एसी था तो आउटपुट कैसा मिलना चाहिए था तुमको रेक्टिफायर के केस में, आउटपुट तुम्हारा डीसी मिलना चाहिए था ना। आउटपुट कैसा मिलना चाहिए था मेरे लाल, डीसी मिलना चाहिए था, ये वाला आउटपुट है ना। डीसी का मतलब होता है भैया पल्स, ये आपको मिलना चाहिए था। क्या ये आपको मिला बताओ? नहीं, ये हमें नहीं मिला। हमें मिला क्या, जो हमने नहीं चाहा था, है ना। तो हमें मिला ये, ये, ये मिला तुमको, है ना, ठेंगा, ये मिला तुमको, है ना, बाबा जी का ठुल्लू। तो यहाँ पे देखो ये आपको जीरो से पाई के बीच में ये आउटपुट मिल रहा था in case of half wave rectifier. क्या ये तुम्हें चाहिए था? हमें नहीं चाहिए था ये वाला, है ना। हमें क्या चाहिए था सर जी, हमें ये वाला चाहिए था। क्या चाहिए था? ये वाला चाहिए था। तो अब देखो यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है ना, तो ये हमारा डिजायरेबल आउटपुट था, और ये आपको जो दिख रहा है ना, ये ये क्या है आपका अनवांटेड आउटपुट है ना, अनवांटेड आउटपुट। और अनवांटेड आउटपुट को अपन क्या बोलते हैं, हार्मोनिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं गाइस इसको, हार्मोनिक्स बोलते हैं। तो आउटपुट आपको चाहिए तो डीसी था, है ना, ये हमारा कैसा है डीसी, और ये कैसा हमको दिख रहा है यहाँ पे एसी दिख रहा है। तो यहाँ पे जो रेक्टिफायर का डीसी आउटपुट है, डीसी आउटपुट में क्या कंपोनेंट देखने को मिल रहा है तुमको, एसी कंपोनेंट देखने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? तो नथिंग बट इसी को ही क्या बोला जाता है, हार्मोनिक्स। और हार्मोनिक्स को कौन बताता है, यहाँ पे जो हमारा रिपल फैक्टर है, रिपल फैक्टर को वोल्टेज रिपल फैक्टर भी बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिपल फैक्टर, वोल्टेज रिपल फैक्टर क्या होता है, ripple refers to unwanted AC output, unwanted AC output which is present in the rectifier DC output, और इसी को अपन क्या बोलते हैं गाइस, हार्मोनिक्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसी को ही गाइस, हार्मोनिक्स बोला जाता है। समझ में आया क्या होता है हमारा रिपल फैक्टर?
है ना। मोहित बाबा समझ में आया क्या होता है रिपल फैक्टर? चलो अब देखो यहाँ पे जो रिपल फैक्टर है, रिपल फैक्टर को हम निकालेंगे कैसे, ठीक है। तो रिपल फैक्टर को देखो कैसे निकालते हैं। So ripple factor is nothing but effective RMS component of the output voltage divided by the average component of the output voltage. तो जो रिपल फैक्टर होता है, तो इसको डायरेक्ट मैं आपको सिंपल तरीके से बताता हूँ। Ripple factor of voltage ripple factor, it is given by form factor square minus one. कैसे निकालते हैं इसको guys? Form factor square by minus one. और फॉर्म फैक्टर तुम लोग निकालने में माहिर हो। फॉर्म फैक्टर कैसे निकाल दोगे किसी भी वेव का? फॉर्म फैक्टर यहाँ पे कैसे निकाल दोगे गाइस बताओ? Form factor is nothing but it is given by RMS value, RMS value divided by the average value. कैसे निकालोगे? एवरेज वैल्यू, ठीक है, एवरेज वैल्यू। अब यहां से देखिए, इसको ध्यान से देखो, है ना, इसको ध्यान से देखो और मुझे बताओ कि जो आइडियल वैल्यू है फॉर्म फैक्टर की वो क्या होनी चाहिए। सो आइडियली, आइडियली आपका जो फॉर्म फैक्टर है, आइडियली फॉर्म फैक्टर कितना होना चाहिए, यहाँ से आपका वन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ना। सो आइडियली फॉर्म फैक्टर कितना हो जाएगा आपका, वन होगा। अगर आइडियली फॉर्म फैक्टर वन हुआ तो जो हमारा रिपल फैक्टर है आपका ना, तो आर एफ कितना आ जाएगा हमारा, आर एफ जीरो आ जाएगा। तो आर एफ जीरो आने का क्या मतलब है, हमें जो आपका सिग्नल मिला, आउटपुट मिला, वो कैसा मिलेगा आपको, प्योर डीसी आउटपुट आपको मिल जाएगा। लेकिन ऐसा कभी होता नहीं है ना, ऐसा कभी होता नहीं है ना, ये तो सिर्फ कहने की बात है ना, फिल्मी बातें थी। तो अब देखिए जो हमारा रिपल फैक्टर होता है प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली है ना, तो प्रैक्टिकली देखो तुमको क्या देखने को मिलता है, प्रैक्टिकली आर एफ। तो प्रैक्टिकली जो रिपल फैक्टर है गाइस क्या देखने को मिलता है, हम्म, तो हमारा जो रिपल फैक्टर है ये होता है गाइस आपका 1.22, किसके लिए, हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए, है ना। और यहाँ से हमारे पास में जो रिपल फैक्टर है ये कितना होता है आपका 0.488 फुल वेव रेक्टिफायर, ये होता है हमारे पास में, ठीक है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको एग्जाम में डायरेक्टली गाइस देखने को मिलेगा ना, एग्जाम में तुमको डायरेक्टली यहाँ पे देखने को मिलेगा ये वाला पोर्शन। चलो अब ठीक है, मजा आया तने, मजा आया, खुशी हुई कि नहीं हुई जान के, ठीक है ना। चलो <clears throat> तो ये हमारे पास में प्रैक्टिकली डेटा है, यू शुड रिमेंबर। दो घंटे का। चलो गाइस बताएंगे फटाफट से क्या होगा। हाँ।
चलो आगे बढ़े गाइस फटाफट से। <clears throat> चलो आगे बढ़ते हैं ना। नेक्स्ट है गाइस हमारे पास में ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर है ना। अब देखो जो ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर है जिसके ऊपर मैं तुम्हें तब से लेक्चर दे रहा था, तो ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर क्या होता है आपका ना। चलो तो अब देखो यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे जो हमारे पास में रेक्टिफायर है, तो रेक्टिफायर में अपन क्या यूज कर रहे थे, ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर यूज कर रहे थे ना। तो यहाँ सॉरी ट्रांसफार्मर यूज कर रहे थे, तो ट्रांसफार्मर अपन काहे के लिए यूज कर रहे थे? सर ब्रेक ले लो थोड़ा सा, नहीं यार ठीक हो इस हो गया ना, कोई ब्रेक की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे अरे ब्रेक टाइम नहीं था पगलो, चलो पढ़ो यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें किसके बारे में, ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर के बारे में ना, तो बेसिकली ये किसके लिए निकाला जाता है, सिलेक्शन ऑफ द ट्रांसफार्मर के लिए निकाला जाता है। किसके लिए? सिलेक्शन ऑफ ट्रांसफार्मर के लिए निकाला जाता है। अब सिलेक्शन ऑफ ट्रांसफार्मर किस पे डिपेंड करता है हमारा, सिलेक्शन ऑफ ट्रांसफार्मर आपका डिपेंड करेगा किसके ऊपर, ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर के ऊपर। तो बाय प्रॉपर अगर हमारे पास में टीयूएफ है ना, तो by proper selecting the transformer हम यहाँ पे जो डायोड रेक्टिफायर बनाने जा रहे हैं उसके लिए ट्रांसफार्मर को डिजाइन कर सकते हैं ना। तो जो ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर है यहाँ पे ट्रांसफार्मर के सिलेक्शन के लिए यूज होता है। अब यहाँ पे जो टीयूएफ है हमारा क्या होता है guys, so guys TUF is given by है ना, टीयूएफ, टीयूएफ क्या होता है हमारा, DC power supply to the load, DC power है ना, यानी कि DC power supply to load divided by the RMS power और secondary rating of the transformer, so divided by the AC power. तो अगर आपके पास में हमारे पास में टीयूएफ अवेलेबल है तो अपन क्या निकाल सकते हैं यहाँ से, जो आपका ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी वाइंडिंग का निकाल सकते हैं क्या अपन रेटिंग। तो यहाँ पे देखो जो टीयूएफ है ना, very very important TUF, TUF हमारे पास में कितना होता है देखो 0.281, किसके लिए होता है हमारे पास में, हाफ वेव रेक्टिफायर में। किसके लिए होता है गाइस आपका, हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए, ठीक है। और हमारे पास में 0.691 किसके लिए होता है आपका, सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर के लिए ना, सेंटर टैप्ड रेक्टिफायर के लिए होता है आपका। और ये किसके लिए होता है, 0.821 ये किसके लिए होता है हमारे पास में, फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर, ठीक है, फुल वेव ब्रिज रेक्टिफायर के लिए होता है आपका। ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे एग्जाम में हंड्रेड इन वन परसेंट आएगा, हंड्रेड इन वन परसेंट आएगा तुम्हारा, ठीक है। चलो तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, कितना 0.281 और कितना हो जाएगा 0.691 और कितना हो जाएगा हमारा 0.281। अरे बेटा बैटरी फुल चार्ज है ना, तुम चिंता मत कर बेटा, ठीक है। जब तक यहाँ पे आज जान है तब तक यहाँ पे आपका जो है सेशन चलेगा। चलो फटाफट से बताएंगे।
चलो। चलो क्लियर हुआ गाइस यहाँ तक? फटाफट से बताएंगे एक बार सुंदर से प्यारे से कमेंट करके जल्दी से बताएंगे गाइस, यहाँ तक क्लियर हुआ? यहाँ तक क्लियर हुआ सभी को? यार जल्दी से बताओ यार, ऐसे कैसे काम चलेगा ना, ऐसे कैसे काम चलेगा, जल्दी से बताएंगे सुंदर से प्यारे से कमेंट करते हुए। मतलब ये कॉन्सेप्ट तुमको है ना कोई पैसा लेके भी नहीं पढ़ाता, पैसा देके भी नहीं पढ़ाता होगा, तुमको यहाँ फ्री में देखने को मिल रहा है यार। तो सुंदर से प्यारे से कमेंट करके तो बताओ यार जल्दी से। Bit fast guys, bit fast, जल्दी से बताएंगे यार। क्या एकदम है ना चुप छोटे से कमेंट करते हैं ना, धांसू कमेंट करके बताया करो, ठीक है। चलो अब यहाँ पे नेक्स्ट हमारे पास में पीक इनवर्स वोल्टेज है ना। आप में से कोई पूछ भी रहा था कि सर पीक इनवर्स वोल्टेज के बारे में बता दो ना, तो मैंने कहा था थोड़ा सा इंतजार करो है ना, थोड़े इश्क और प्यार का मजा लीजिए ना, थोड़े इंतजार का मजा लीजिए। अरे इंतजार तो करो यार मेरे लाल। चलो अब यहाँ पे बात करेंगे आ, किसके बारे में, ट्रांसफार्मर यूटिलाइजेशन फैक्टर के बारे में, है ना। See guys, so what is the transformer utilization factor है ना। तो अब देखो जो transfer sorry peak inverse voltage, तो हमारे पास में गाइस ये जो पीक इनवर्स वोल्टेज है, पीक इनवर्स वोल्टेज हम किसके लिए यूज करते हैं, सिलेक्शन ऑफ डायोड के लिए यूज करते हैं। किसके लिए यहाँ पे यूज करते हैं गाइस, सिलेक्शन ऑफ डायोड के लिए यूज करते हैं। यानी कि तुमको अगर डायोड यहाँ पे बनाना है तो डायोड के सिलेक्शन के लिए अपन इसको यूज करते हैं ना। यहाँ पे पर्टिकुलर रेटिंग निकालने के लिए कि रेक्टिफायर बना रहे हैं तो रेक्टिफायर अगर बनाए तो डायोड की रेटिंग पता होनी चाहिए, तो डायोड की रेटिंग के लिए अपन इसको यूज करते हैं। अब देखो यहाँ पे पीक इनवर्स वोल्टेज होता क्या है हमारा ना, तो पीक इनवर्स वोल्टेज क्या होता है गाइस, पीक इनवर्स वोल्टेज जो हमारा होता है it is the maximum reverse bias voltage. Peak inverse voltage कौन सा होता है, when the diode operating in the reverse bias condition and the maximum voltage that can appear across the diode in the reverse bias condition, उसी को मेरे लाल बोलते हैं। क्या क्या बोलते हैं, पीक इनवर्स वोल्टेज बोलते हैं। तो शुद्ध हिंदी भाषा में अगर डायोड हमारा रिवर्स बायस कंडीशन में काम कर रहा है, यानी कि ओपन सर्किट की तरह काम कर रहा है, तो उसके अक्रॉस जो हमारा मैक्सिमम वोल्टेज अपीयर होता है उसी को अपन क्या बोलते हैं, पीक इनवर्स वोल्टेज बोला जाता है। क्या बोला जाता है, पीक इनवर्स वोल्टेज। तो ये लीजिए हमारा क्या हो गया, रिवर्स बायस कंडीशन हो गया। और रिवर्स बायस कंडीशन में कैसे काम करेगा, ओपन सर्किट की तरह है ना। और नथिंग बट ये कौन सा वोल्टेज होगा हमारा, ऑब्वियसली यहाँ पे ये निगेटिव वोल्टेज है ना, ये वाला। तो ये वोल्टेज कौन सा हमारा मैक्सिमम वोल्टेज होगा कि नहीं होगा। चलो आगे देखते हैं गाइस। तो यहाँ पे देखो जो पीक इनवर्स वोल्टेज हमारा पी आई वी, तो पीक इनवर्स वोल्टेज आपका वी एम होता है किसके लिए, हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए ना, हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए होता है। और यहाँ पे आपका जो टू वी एम होता है हमारा, two V M peak inverse voltage किसके लिए होता है आपका, सेंटर टैप्ड के लिए होता है आपका, है ना, centre tapped full wave rectifier.
और यहाँ पे हमारे पास में जो आपका ब्रिज रेक्टिफायर होता है, ब्रिज रेक्टिफायर के लिए कितना होता है गाइस आपका वीएम होता है। तो ब्रिज रेक्टिफायर के लिए हमारा कितना होता है गाइस, वीएम होता है। किसके लिए? आपका full wave bridge rectifier, bridge rectifier, full wave rectifier, ठीक है। तो अब ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, अच्छा अब देखो यहाँ पे टू वी एम, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, किसके लिए? सेंटर टैप्ड के लिए। तो ध्यान रखना मेरे लाल, जितना ज्यादा क्या होगा आपका पीक इनवर्स वोल्टेज होगा ना, जितना ज्यादा क्या होगा आपका पीक इनवर्स वोल्टेज होगा, आपकी यहाँ पे डायोड की कॉस्टिंग उतनी ही ज्यादा होगी। Higher the peak inverse voltage is the higher the cost of the diode. तो यहाँ पे एक साइड लिख सकते हो ना कहीं भी, यहाँ पे आपका जो पीक इनवर्स वोल्टेज अगर हाई होगा, है ना, पीक इनवर्स वोल्टेज ज्यादा होगा तो जो कॉस्ट होगी हमारी, कॉस्ट भी क्या होगी आपकी ज्यादा होगी, ठीक है। अच्छा अब जैसे हमारे पास में कोई भी डायोड है, हमारे पास में जैसे कोई भी डायोड है गाइस, तो यहाँ पे देखिएगा डायोड को अपन डिजाइन करते समय किन किन चीज का ध्यान रखेंगे। बस मेरे लाल पानी पी रहा था। चलो अब देखो यहाँ पे किन किन बातों का आप ध्यान रखें। तो अब हमारे पास में जब जैसे हमने डायोड लिया, यहाँ पे ये डायोड लिया आपने ना, तो जब डायोड यहाँ पे आपने बनाया तो यहाँ पे आपके पास में डायोड जब ऑपरेटिंग मतलब रिवर्स वाइज में आ, काम करेगा तो यहाँ पे ओपन सर्किट वोल्टेज आपका अपीयर होगा ना, तो ओपन सर्किट वोल्टेज अपीयर होगा तो यहाँ पे रिवर्स करंट हमारा फ्लो ना हो पाए, इसके लिए यहाँ पे अपन क्या लेते हैं ब्रेक ओवर वोल्टेज, या फिर क्या लेते हैं इसको ब्रेक डाउन वोल्टेज भी बोलते हैं ना, ब्रेक डाउन वोल्टेज। तो लेकिन हमेशा ये जो रिवर्स वाइज वोल्टेज में हमारा पीक इनवर्स वोल्टेज होता है आपका पीआईवी, हमेशा पीक इनवर्स वोल्टेज किससे कम रखा जाता है हमारा जो ब्रेक डाउन वोल्टेज है गाइस, ब्रेक डाउन वोल्टेज से हमेशा कम रखा जाता है, ठीक है। तो ये याद रखना, ठीक है। आपका जो डायोड है, डायोड की डिजाइनिंग में जो हमारा पीक इनवर्स वोल्टेज है, हमारा जो पीक इनवर्स वोल्टेज है, peak inverse voltage breakdown voltage से क्या होगा हमेशा नीचे रखा जाएगा, सो that diode कहाँ पे ऑपरेट हो सके हमारा जो डायोड है आपका यहाँ पे सेफ रेटिंग मतलब सेफ ऑपरेटिंग कंडीशन में आपका जा सके, ठीक है ना। चलो आगे चलते हैं गाइस यहाँ पे फटाफट से। नेक्स्ट गाइस हमारे पास में क्लिपर सर्किट है ना। <clears throat> अब देखेंगे यहाँ पे जो डायोड है, डायोड के एप्लीकेशन, तो this is the complete explanation of the diode. अब बताओ यहाँ पे कोई भी ऐसा मेरा जिगर का टुकड़ा ऐसा है जो यहाँ पे ये कहे कि सर अभी डायोड में ये चीज नहीं पढ़ा है मैंने ना। अब यहाँ पे कोई भी ऐसा पर्सन है जो ये कहे कि सर अभी डायोड में आपने ये नहीं पढ़ाया है। अब बताओ यहाँ पे एनीवन, कोई भी ऐसा है कोई यहाँ पे मेरे लाडलो, कोई ऐसा है जो ये कह सके सर अब डायोड में ये चीज बच गई है ना, तो यहाँ पे सब कुछ डाउन हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। चलो तो अब आगे चलेंगे गाइस यहाँ पे, और नेक्स्ट हमारे पास में क्लिपर सर्किट।
अब देखो गाइस क्लिपर सर्किट क्या होते हैं, तो बेसिकली जो क्लिपर सर्किट होते हैं, so they are the electronic circuit which remove the unwanted portion of the signal. यानी कि यहाँ पे क्लिपर सर्किट दोस्तों वो सर्किट होते हैं जो कि सिग्नल का अनवांटेड पोर्शन क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। अब वो आपका अपर हाफ साइकिल भी हो सकता है और लोअर हाफ साइकिल भी हो सकता है। तो ऐसे सर्किट को अपन क्या बोलते हैं, क्लिपर सर्किट बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सिग्नल का कुछ पोर्शन यानी कि अनवांटेड पोर्शन को रिमूव करता है, तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, एम्पलीट्यूड लिमिटर भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है guys, it is also called amplitude limiter, ask in the SSC JE, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया था कि क्लिपर को अपन किसके नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे किसके नाम से जानते हैं गाइस, इसको एम्पलीट्यूड लिमिटर के नाम से जानते हैं। नाउ अब देखो यहाँ पे जो हमारे पास में क्लिपर है, they are two types, they are two types. तो यहाँ पे जो क्लिपर्स हैं गाइज, क्लिपर्स यहाँ पे दो टाइप के होते हैं हमारे पास में, कौन से कौन से, एक होता है गाइज आपके पास में शंट और तो दूसरा होता है सीरीज। तो एक हो गया हमारे पास में शंट क्लिपर और दूसरा हो गया हमारे पास में सीरीज क्लिपर, ठीक है। हालांकि दोनों का परफॉर्मेंस एक ही जैसा रहता है, बस यहाँ पे आपके जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो हमारे चेंज हो जाते हैं। तो देखेंगे पहले यहाँ पे शंट क्लिपर को। चलिए put a heading guys, shunt clipper, shunt clipper. अब देखो जो क्लिपर सर्किट है हमारे पास में, clipper circuit having diode and resistance element. Clipper circuit किस किस से मिलके बने होते हैं guys, clipper circuit are made by the diode and resistance element. हम्म, तो देखो दोस्तों यहाँ पे, तो ये हमने क्या लिया, रेजिस्टेंस ले लिया और शंट क्लिपर है तो इसको लटका दो शंट पोजीशन में, यानी कि पैरेलल में इसको लटका दीजिए। ये हो गया हमारे पास में, ठीक है। चलो ये रहा आपका, है ना। तो ये आपका देखिए यहाँ पे, सो ये हमारा इनपुट वोल्टेज हो गया गाइस, और ये हमारे पास में क्या हो गया, रेजिस्टेंस हो गया, और ये आपके पास में क्या हो गया, डायोड हो गया आपके पास में, ठीक है। और यहाँ पे जो डायोड है गाइस, डायोड के अक्रॉस क्या ले लीजिए, यहाँ से आउटपुट वोल्टेज ले लीजिए, ये हमारे पास में आउटपुट वोल्टेज हो गया। और यहाँ पे एक करंट ले लीजिए। अब देखो यहाँ पे जो हम रेजिस्टेंस यूज करते हैं क्लिपर सर्किट में, वो क्यों यूज करते हैं, तो बेसिकली यहाँ पे जो रेजिस्टेंस का काम है ना, रेजिस्टेंस क्या करता है गाइस, रेजिस्टेंस करता है आपका लिमिट द करंट. यहाँ पे जो करंट है गाइस, करंट को क्या करता है, ये लिमिट करता है। और करंट को लिमिट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, यहाँ पे इसका यूज करते हैं, ठीक है ना। चलो अब देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे जो क्लिपर सर्किट है, so when when input voltage is greater than zero, तो input voltage greater than zero मतलब यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये पॉजिटिव यहाँ पे आ गया, ये निगेटिव यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास में जो डायोड है गाइस, डायोड कैसे काम करेगा, डायोड आपका यहाँ पे फॉरवर्ड वाइज में काम करेगा। तो डायोड आपने फॉरवर्ड वाइज में काम किया तो यहाँ पे बताइए आउटपुट वोल्टेज कितना हो गया, आउटपुट वोल्टेज कितना हो गया बताओ कमेंट करके। देखो यहाँ पे diode forward bias, forward bias का मतलब ये कैसे हो गया, short circuit. So in this condition ये जो डायोड है यहाँ पे कैसे हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया कि नहीं हो गया। अब ये जो डायोड है यहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो गया और शॉर्ट सर्किट के अक्रॉस वोल्टेज कितना होता है, जीरो वोल्टेज होता है कि नहीं होता है। तो हमारे पास में कितना आ गया आपका जो आउटपुट वोल्टेज जीरो निकल के आ गया आपका, ठीक है। चलो now when Vi is less than zero, when Vi is less than zero, तो वी आई जब लेस देन जीरो होगा तो मेरा जो डायोड है आपका, डायोड है ना, डायोड कहाँ पे निकल के आ जाएगा हमारा, रिवर्स वाइज कंडीशन में आ जाएगा। रिवर्स वाइज कंडीशन में कैसे काम करता है, जो ओपन सर्किट। तो अब यहाँ पे जो आउटपुट वोल्टेज किसके इक्वल आ जाएगा हमारा, नेगेटिव इनपुट के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अब देख सकते हैं कि यहाँ पे जो क्लिपिंग एक्शन है वो कहाँ पर हो रहा है। So clipping action is done in the positive cycle, है ना, यानी कि जो हमारे पॉजिटिव है तब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई भी यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज आपको देखने के लिए नहीं मिल रहा है। चलो तो अगर मैं इसके आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स अब ड्रॉ करूँ, है ना, अगर मैं इसके आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ करूँ तो जीरो से लेके पाई के बीच में जीरो हो गया और पाई से लेके टू पाई के बीच में क्या मिल रहा है हमको, आउटपुट वोल्टेज देखने के लिए मिल रहा है। मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, बोलो हाँ या ना, समझ आया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये कैरेक्टरिस्टिक्स तो बच्चों वाली चीज है, मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ इसके ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना। तो how to draw the transfer characteristics, चलो देखेंगे फटाफट से ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स। अब देखो यहाँ पे जो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स है कैसे ड्रॉ करते हैं, ठीक है, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स। तो अब जो ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं गाइस, हम्म, इसके लिए फटाफट से मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इनपुट और आउटपुट वोल्टेज ले लूंगा। सो, यहाँ पे देखिए ये हो गया हमारे पास में आउटपुट वोल्टेज, और ये जो रीजन है यहाँ पे दो रीजन कौन सा हो गया हमारा हो गया, so input is greater than zero और ये हो गया हमारे पास में input is less than zero, ठीक है, ये हो गया हमारे पास में। तो अब देखिए यहाँ पे आपने क्या देखने को मिलेगा ना, तो जब यहाँ पे देखो V I is greater than zero, तो जब हमारा इनपुट गाइज यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो है, आउटपुट वोल्टेज तुम्हें क्या देखने को मिल रहा है, जीरो देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमारा कितना हो गया, जीरो हो गया, है ना। तो यहाँ पे देखो लाल, ये कितना हो गया आपका, जीरो हो गया, ठीक है ना। उसके बाद देखो when V I less than zero, तो V I less than zero, यहाँ पे we is equal to कितना मिला आपको, V, sorry V naught is equal to V I मिला, यानी कि लीनियरिटी आपको देखने को मिल रही है। तो यहाँ से हमको क्या देखने को मिलेगा, ये लीनियर आउटपुट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे हमारे पास में कितना आ जाएगा, ये V naught is equal to V I आ जाएगा। आप बोलेंगे सर यहाँ पे निगेटिव इनपुट क्यों है, सॉरी थर्ड क्वाड्रेंट में क्यों लिया, थर्ड क्वाड्रेंट में इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज कैसा आ रहा है, निगेटिव आ रहा है आपका, ठीक है। और वी आई इनपुट भी कैसा आ रहा है, input is also in a negative cycle, that's why यहाँ पे कहाँ लिया है, थर्ड क्वाड्रेंट में आया है, ठीक है। तो ये क्या बन गया हमारे पास में, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक्स बन गया, ठीक है। चलो तो I hope यहाँ पे सभी को क्लियर होगा। यहां तक कोई दिक्कत समस्या परेशानी किसी को बिल्कुल भी नहीं होगी, एक परसेंट है ना। चलिए एक बार फटाफट से बताएंगे, ये जो क्लिपर सर्किट है क्लियर था, अब क्लैंपर पे आगे चलेंगे, लेकिन क्लैंपर पे आगे चलने से पहले तो मैं तुम लोगों के डाउट लेना चाहूंगा। किसी को अगर दिक्कत समस्या परेशानी है तो आप लोग बता सकते हैं प्लीज।
अगर यहाँ पे किसी को कोई भी दिक्कत समस्या परेशानी है तो you can tell me anyone. अगर क्लियर क्लियर है एकदम, है ना, गर्दा उड़ा दिया है तो फटाफट से यहाँ पे सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताएंगे। गर्दा उड़ा तो सुंदर से प्यारे से कमेंट करके जल्दी से बताएंगे, दैट्स इट, है ना। और जिन मेरे सतरंगियों ने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, ईमानदारी से बताना ना, मतलब जो मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था उस पर मतलब खरा उतर रहा हूँ। मैंने कहा था ना कि यहाँ पे तो मैं एकदम अलग वे में बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स सिखाऊंगा। चलो तो नेक्स्ट हमारे पास में गाइस क्लैम्पर सर्किट। अब देखो जो क्लैम्पर सर्किट है गाइस, क्लैम्पर सर्किट क्या होते हैं, it is an electronic circuit which can add the DC value to the AC input signal. और जब जाहिर सी बात है कि यहाँ पे कभी भी डीसी सर सीरीज सीरीज की कविता जरूरत नहीं है यहाँ पे, है ना, सीरीज की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्रिस्टल पुलिंग क्या होता है बेटा, क्रिस्टल स्ट्रक्चर आपका वो स्ट्रक्चर होता है जिसमें हमारा मटेरियल कैसे काम करता है, एज ए प्योर सेमीकंडक्टर की तरह काम करता है। चलो हाँ, तो यहाँ पे किसकी बात कर रहे थे, हालांकि देखो कविता जो सीरीज है ना, सीरीज क्लिपर में रेजिस्टेंस को सीरीज में लगा दीजिए, है ना। एक मिनट में डाउट ले लूं बेटा। यहाँ पे देखो है ना, ये जो रेजिस्टेंस है ना, ये जो यहाँ पे सीरीज में लगा है, इसको पैरेलल में लगा दीजिए, और जो डायोड है ना, डायोड को यहाँ पे सीरीज में लगा दीजिएगा, उसके बाद में सेम ऑपरेशन होगा, तो इसलिए यहाँ पे मैंने इसको नहीं लिया था। आगे चलते हैं। अब देखो हमारे पास में क्लैम्पर सर्किट क्या होते हैं, तो क्लैम्पर सर्किट वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं that can add the DC value to the AC input signal. अब जाहिर सी बात है किसी भी चीज में कोई ऐड करोगे सिग्नल में तो सिग्नल हमारा क्या होगा, शिफ्ट हो जाएगा, या तो अपवर्ड शिफ्ट होगा या फिर डाउनवर्ड शिफ्ट होगा, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे हमारा सिग्नल शिफ्ट हो रहा है अपवर्ड या डाउनवर्ड, तो इसीलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, हमारा जो क्लैम्पर सर्किट है उसको डीसी स्टोरर भी बोलते हैं, क्योंकि ये क्या कर रहा है, एसी इनपुट में डीसी को आपका ऐड कर रहा है। तो यहाँ पे याद रखेंगे इसको अपन क्या बोलते हैं, डीसी स्टोरर भी बोलते हैं, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। तो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास में, डीसी स्टोरर होगा। नाउ गाइस अब देखते हैं यहाँ पे इसका सर्किट। तो यहाँ पे हमारे पास में जो क्लैम्पर सर्किट है, टेन टेन, टेन, चलो अब जो हमारे पास में क्लैम्पर सर्किट है, तो clamper circuit are consisting of the capacitor and resistance. तो सबसे पहले अपन लेते हैं पॉजिटिव क्लैम्पर, दो होते हैं हमारे पास में, पॉजिटिव और निगेटिव। पॉजिटिव क्लैम्पर, तो हमारे पास में जो पॉजिटिव क्लैम्पर है गाइज, पॉजिटिव क्लैम्पर क्या होते हैं देखो, तो यहाँ पे they are consisting of capacitance and diode. तो यहाँ पे पॉजिटिव क्लैम्पर में डायोड हमारा कैसे लगता है, रिवर्स वाइज पैशन में लगता है, ठीक है। याद रखेंगे पॉजिटिव क्लैम्पर में डायोड हमेशा कैसे लगेगा, रिवर्स वाइज पैशन में लगेगा। ये हमारा आउटपुट वोल्टेज हो गया, ये हमारा क्या हो गया, इनपुट वोल्टेज हो गया, और यहाँ पे कैपेसिटर सी ले लिया अपन ने, ठीक है। अब चलो इसकी मैं एक बार वर्किंग बता देता हूँ, है ना, वैसे टाइम कम है बट स्टिल एक बार इसकी वर्किंग बता देता हूँ, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे When when V I is less than zero, ठीक है, वी आई हमारा क्या है, लेस देन जीरो, ध्यान से देखना सभी लोग प्लीज। हाँ, when V I is less than zero, यहाँ पे इमीडिएटली क्या आ जाएगा, ये आपका माइनस आया, ये पॉजिटिव आया, पॉजिटिव यहाँ पे कनेक्ट हुआ। डायोड कैसे कनेक्ट हो गया हमारा, डायोड आपका फॉरवर्ड वाइज में कनेक्ट हुआ, डायोड जैसी फॉरवर्ड वाइज में कनेक्ट हुआ, नाउ हमारे पास में ये सर्किट बन गया, ठीक है, ये सर्किट बना हमारे पास में। और जो करंट हमारा, करंट कहाँ से कहाँ फ्लो होगा आपका, करंट आपका पॉजिटिव से निगेटिव फ्लो होता है हमेशा ना, तो ये निगेटिव पॉजिटिव। अब करंट हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो हुआ, जैसे ही करंट हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो हुआ, कैपेसिटर इनिशियली कैसा था हमारा, अनचार्ज था, कैसा था, अनचार्ज था कैपेसिटर, है ना। तो जैसे करंट हमारा फ्लो ना स्टार्ट हुआ ना, कैपेसिटर स्टार्ट द चार्जिंग, और कैपेसिटर यहाँ पे चार्जिंग स्टार्ट इट्स चार्जिंग, और कैपेसिटर हमेशा कौन सी वैल्यू को होल्ड करेगा, कैपेसिटर हमेशा मैक्सिमम वैल्यू को होल्ड करेगा, तो ये मैक्सिमम वैल्यू के साथ में चार्ज हो गया, है ना, तो मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास में कैपेसिटर में आ गया। अब उसके बाद में यहाँ पे when when V I is greater than zero, V I greater than zero, in this case diode कैसे काम करेगा हमारा, डायोड आपका रिवर्स वाइज फैशन में काम करेगा, है ना, तो रिवर्स वाइज फैशन में काम करेगा ऑब्वियसली, है ना, यहाँ पे प्लस जाएगा माइनस जाएगा ना, तो रिवर्स वाइज फैशन में काम करेगा ये। Now diode act as a open circuit, diode हमारा कैसे काम करेगा, एज ए ओपन सर्किट की तरह काम करेगा। अब चलो यहाँ पे देखो फटाफट से, हम्म, तो यहाँ पे ये हमारा आउटपुट वोल्टेज, ये हमने निकालना है। कैपेसिटर पे कौन सा वैल्यू है हमारा, ये मैक्सिमम वैल्यू के साथ में चार्ज हो चुका है नाउ, ठीक है, और ये हमारे पास में क्या है, इनपुट साइकिल, ठीक है। So now let it be consider input की मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे ले लीजिए और apply the KVL in this loop. तो यहाँ पे केवीएल आपने अप्लाई किया तो हमारे पास में कितना आया, माइनस वी आई, और यहाँ पे कितना आया हमारे पास में माइनस वी आई, है ना, minus V I minus V M, और ये कितना आ गया हमारे पास में plus V naught is equal to कितना आ गया zero. V I is equal to कितना हमारे पास में वी एम है, तो वी नॉट की वैल्यू कितना निकल के आ गया हमारे पास में टू वी एम निकल के आ गया, ठीक है। तो वी नॉट यहाँ पे कितना निकल के आ गया गाइस हमारे पास में, ये टू वी एम यहाँ से निकल के आ गया। और ये टू वी एम कब निकल के आ रहा है हमारा, पॉजिटिव साइकिल में निकल के आ रहा है। कब निकल के आ रहा है हमारा, पॉजिटिव साइकिल में निकल के आ रहा है। इसका मतलब यहाँ पे जो क्लैंपर का एक्शन है वो कहाँ पे देखने को मिला, पॉजिटिव साइकिल में देखने को मिला। अब लेट इट भी यहाँ पे हमारा इनपुट कैसा था, स्क्वायर वेव अगर था, है ना। अगर मान लीजिए यहाँ पे आपका जो इनपुट था वो कैसा था, स्क्वायर वेव था, लाइक दिस, है ना। अगर स्क्वायर वेव आपका यहाँ पे इनपुट था तो ये हमारा पॉजिटिव वीएम हो गया और ये हमारे निगेटिव वीएम हो गया ना। तो अब देखो यहाँ पे निगेटिव में तो ये कितना चला गया, जीरो चला गया ना। निगेटिव वाला जो था, निगेटिव तो कहाँ पे आ गया, जीरो, लेकिन ये वीएम से कहाँ पे शिफ्ट हो गया, टू वीएम पे शिफ्ट हो गया कि नहीं हो गया। अब जो आउटपुट वोल्टेज कितना मिला तुमको, टू वीएम मिला कि नहीं मिला। तो ये कहाँ से शिफ्ट हुआ आपका, प्लस वीएम से टू वीएम पे शिफ्ट हो गया, और जो निगेटिव था वो जीरो पे शिफ्ट हो गया। समझ में आया? तो आउटपुट वोल्टेज कितना निकल के आ गया यहाँ पे, टू वीएम निकल के आ गया। So this is the complete working of the clamper circuit. अब सिमिलरली यहाँ पे जो आपको पॉजिटिव क्लैंपर है, तो पॉजिटिव क्लैंपर के साथ साथ मैं आपको निगेटिव क्लैंपर भी दिखा देता हूँ फटाफट से, ठीक है। तो हमारे पास में जो निगेटिव क्लैंपर होता है गाइस, वर्किंग सेम होती है आपकी, है ना, निगेटिव क्लैंपर।
निगेटिव क्लैंपर। और आपके लिए होमवर्क है, इसका आउटपुट वोल्टेज आप निकाल के भी दिखाएंगे। हम्म, तो ये हमारा कैपेसिटर हो गया और यहाँ पे डायोड आप पॉजिटिव पैशन में कनेक्ट करेंगे। SSC JE में हालांकि सिर्फ इसके सिंबल आए थे आइडेंटिफाई करने के लिए, इनपुट आउटपुट, ठीक है। चलो तो ये हमारे पास में क्या हो गया, निगेटिव क्लैंपर हो गया। एक बार फटाफट से बताएंगे सुंदर से प्यारे से कमेंट करके, गर्दा उड़ा कि नहीं उड़ा, आग लगी दिलों में कि नहीं लगी, है ना। चलो I hope यहाँ पे आपको पसंद आ रहा होगा सारी चीज़ें। तो नेक्स्ट टॉपिक की तरफ हम लोग मूव करते हैं और नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास में bipolar junction transistor. So this is a complete explanation of the diode. चलो बताएंगे फटाफट से। और जो कुछ स्पेशल टाइप के डायोड है उसको मैं एक अलग से सेशन में लूंगा, है ना। जैसे कि शॉटकी डायोड हो गया हमारे पास में, और आपका वैरेक्टर डायोड हो गया, टनल डायोड हो गया आपका, है ना, फलाना ढिमाका, है ना। तो इसको अपन कहाँ पे लेंगे, दूसरे वाले लेक्चर में लेंगे। चलो एक बार बताएंगे फटाफट से। उसके बाद यहाँ पे जो बीजेटी, इसका गर्दा उड़ाना है मुझे जल्दी से, बीजेटी का गर्दा उड़ाना है अभी। बिट फास्ट गाइस, बिट फास्ट, जल्दी से बताएंगे। तब तक मैं यहाँ पे पानी पी लेता हूँ। एक बार फटाफट से बताएंगे यार, मज़ा आया, केम छो। चलो अब आप टेस्ट सीरीज लगा के देखना, और जब टेस्ट सीरीज लगाओगे उसके बाद हमसे बात करियो, ठीक है। <clears throat> चलो अब देखो आगे चलते हैं गाइस यहाँ पे और बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर को देखते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे जो बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर है, अब बीजेटी है ना, जिसे अपन कॉमनली क्या बोलते हैं, बीजेटी। तो बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर बेसिकली कहाँ पे यूज होते हैं आपके, जो एम्पलीफायर एप्लीकेशन है, एम्पलीफायर एप्लीकेशन में यूज किए जाते हैं सिग्नल को बूस्टअप करने के लिए। हालांकि इसका जो on switch, off switch, attenuation, इसकी तरह भी आप किसको क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं ना। और जिंदगी में एक बात याद रखना हमेशा, जब आप आगे बढ़ोगे तो आपके दोस्त हमेशा आपको पीछे से टांग पकड़ के पीछे खींचेंगे, है ना। तो वहां पे आपको रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, आगे बढ़ते जाना है ना। चलो अब यहाँ पे बात करेंगे बीजेटी के बारे में। तो अब जो बीजेटी हमारे पास देखिए कैसे बनाया जाता है ना, हम क्या करते हैं यहाँ पे जो एक जंक्शन है, जंक्शन के अक्रॉस यहाँ पे तीन लेयर को सैंडविच करते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे जैसा आपको दिख रहा है ना, तो इसको मैं कुछ इस फॉर्म में बना देता हूँ, लाइक दिस, है ना, इस तरीके से यहाँ पे बना देता हूँ इसको, लाइक दिस, है ना। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, ती, तीन लेयर को यहाँ पे फॉर्म किया। तो एक यहाँ पे एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया, दूसरा पी टाइप लिया, और यहाँ पे कौन सा लिया, एक हमने एन टाइप लिया। तो ये जो हमारा पोर्शन है इसको अपन क्या बोलते हैं गाइज, इसको बोलते हैं अपन कलेक्टर साहब, और इसको बोलते हैं अमीटर, और इसको अपन क्या बोलते हैं यहाँ पे बेस बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको, बेस बोला जाता है। तो यहाँ पे बेसिकली लेयर कितने हो गए हमारे, वन टू थ्री। जंक्शन कितने हो गए गाइज आपके, दो जंक्शन हो गए, जंक्शन J1 और कितना हो गया जंक्शन J2। तो ट्रांजिस्टर हमारा कैसा डिवाइस है, three layer and two junction device. कितना है हमारा गाइस यहाँ पे, three layer and two junction device, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे हम पीएनपी की जगह क्या यूज कर सकते हैं, एनपीएन भी यूज कर सकते हैं। पीएनपी की जगह क्या यूज कर सकते हैं गाइस, एनपीएन ट्रांजिस्टर को भी यूज कर सकते हैं। तो NPN transistor, sorry PN, NPN की जगह पीएनपी भी यूज कर सकते हैं। तो पीएनपी में क्या होगा, दो पी लेयर को एक एन लेयर के साथ में सैंडविच करा दीजिएगा, एक सैंडविच करा दीजिएगा, ठीक है। तो वंस अगेन देखिए यहाँ पे सेम निकल के आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे जनरली हम किसको यूज करते हैं, एनपीएन को यूज करते हैं, जबकि पीएनपी को यूज नहीं करते हैं। इसका रीजन क्या होता है, एनपीएन को यूज करने का रीजन क्या होता है, एनपीएन को यूज करने का बेटा रीजन होता है जो इलेक्ट्रॉन्स है, इलेक्ट्रॉन की मोबिलिटी बहुत ज्यादा हाई होती है। Electrons has, electrons has high mobility, has high mobility, mobility, mobility as compare to die, as compare to holes, ठीक है। होल्स के कंपैरिजन में हमारे पास में क्या होता है आपका, इसकी बहुत ज़्यादा हाई मोबिलिटी होती है। दैट्स व्हाई हम किसको यूज़ करते हैं, जो हमारा एनपीएन ट्रांजिस्टर इसको यूज़ करते हैं rather than the PNP transistor. चलो अब देखो यहाँ पे जो सिंबल है गाइस, सिंबल आपने यहाँ पे देख ही लिया इसका। तो यहाँ पे अपन ने बात करेंगे सिंबल के बारे में। तो यहाँ पे देखिए ये हमारे पास में क्या है, ये आपके पास में ट्रांजिस्टर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारे पास में कलेक्टर हो गया, ये आपका अमीटर हो गया, और हमारे पास में क्या हो गया, बेस हो गया आपका, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो थ्री टर्मिनल है, तो थ्री टर्मिनल में आपका जो कलेक्टर और एमीटर होता है, तो कलेक्टर और एमीटर जो टर्मिनल है इसको अपन क्या बोलते हैं गाइस, इसको बोलते हैं मेन टर्मिनल। क्या बोलते हैं गाइस इसको, मेन टर्मिनल बोला जाता है। क्या बोलते हैं इसको, मेन टर्मिनल। और जो हमारा बेस होता है गाइस, बेस, बेस को अपन क्या बोलते हैं यहाँ पे, कंट्रोल टर्मिनल। क्या बोला जाता है गाइस बेस को, बेस को बोलते हैं अपन कंट्रोल टर्मिनल। वाई सो, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों करते हैं ना, आप मुझसे पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों। अब देखो इसको बेस को कंट्रोल टर्मिनल इसलिए बोलते हैं, यहाँ पे अनटिल अनलेस अगर ट्रांजिस्टर को आपको ऑन रखना है तो यहाँ पे जो बेस करंट है हमारा, इस बेस करंट को कैसा करना पड़ेगा आपको, कंटिन्यूअसली यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा, है ना। तो अनटिल अनलेस यहाँ पे कंटिन्यूअस बेस करंट आप दे रहे हैं ना, जब तक बेस करंट हमारा प्रेजेंट है कंटिन्यूअसली, तब तक यहाँ पे आपका जो ट्रांजिस्टर है वो कैसे हमारा ऑन स्टेट में काम कर रहा है। अदरवाइज यहाँ पे आपने डिसकंटिन्यू किया, यहाँ पे इमीडिएटली क्या हो जाएगा, आपका ट्रांजिस्टर ऑफ स्टेट में चला जाएगा। इसीलिए इसका जो रीजन होता है यहाँ पे, इसीलिए इसको अपन क्या बोलते हैं, करंट कंट्रोल्ड डिवाइस बोला जाता है। तो बीजेटी हमारा कैसा डिवाइस है guys, it is current controlled device. कैसा डिवाइस है गाइस आपका, करंट कंट्रोल्ड डिवाइस। ओके, तो BJT is also known as current controlled, है ना। ये तो मतलब जैसे वो फूफा जी होते हैं ना शादी में, हर शादी में आते ही आते हैं ना, वैसे SSC JE के हर एग्जाम में आता है कि बीजेटी हमारा कैसा डिवाइस है, करंट कंट्रोल या वोल्टेज कंट्रोल। आंसर कितना हो जाएगा हमारा, करंट कंट्रोल। वाई? क्योंकि इसका जो ऑन स्टेट और ऑफ स्टेट, जैसे कंट्रोलिंग का मतलब क्या होता है देखो, है ना, कोई भी डिवाइस है, जैसे तुम हो ना, तुम्हारे बाबू सोना होंगे, अगर बाबू सोना तुम्हें कंट्रोल कर रहा है कि यहाँ मत जाओ यहाँ जाओ, तो तुम्हारे जो मेन टर्मिनल है वो कौन हुआ, तुम्हारे बाबू सोना होना। तो वैसे यहाँ पे इसका बाबू सोना कौन है, ये बेस है ना। अगर ये चाहेगा तो ऑन होगा, ये चाहेगा तो ऑफ होगा। तो यहाँ पे जो ऑन स्टेट और ऑफ स्टेट किसके हाथ में, इसके हाथ में है। That's why it is called control terminal है ना, और इसको अपन क्या बोलेंगे, करंट कंट्रोल डिवाइस बोलेंगे। चलो अब देखो यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे अगर केवीएल में लगा दूं, है ना, यहाँ पे अगर मैं केवीएल लगा दूं, सॉरी केसीएल लगा दूं, तो केसीएल से यहाँ पे जो अमीटर करंट है, अमीटर करंट किसके इक्वल निकल के आ गया हमारा, आईबी प्लस आईसी के इक्वल निकल के आ गया, ठीक है। और नॉर्मली अगर यहाँ पे देखा जाए तो जो हमारा अमीटर करंट है it is greater than the IC and IC is greater than the IB, ठीक है। ये रिलेशन हमारा पाया जाता है। यहाँ पे याद रखना जो हमारी अमीटर की डोपिंग है ना, डोपिंग है ना, अमीटर की डोपिंग यहाँ पे क्या होता है, सबसे ज्यादा डोपिंग होता है आपका, हाईएस्ट डोपिंग होती है इसकी ना, हाईएस्ट हाईएस्ट डोपिंग। और यहाँ पे आपका जो कलेक्टर वाला टर्मिनल है इसकी डोपिंग इससे कम कम होती है आपकी एमीटर से, लेकिन बेस से ज्यादा होती है। तो जो बेस की डोपिंग होती है वो क्या होती है, सबसे लीस्ट होती है ना। तो बेस की जो डोपिंग होती है आपकी लीस्ट डोपिंग होता है गाइस आपका, ओके। चलो लीस्ट डोपिंग, इतनी बात समझ में आई। तो this is the basics of the BJT. आगे बढ़ेंगे गाइस फटाफट से, और नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे एनालॉजी। तो यहाँ पे देखिए एनालॉजी, एनालॉजी का क्या मतलब होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना, आपको हर एक बुक में मिलेगा भी नहीं। एनालॉजी का मतलब होता है यहाँ पे कि जो हमारा ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर को डायोड के साथ में रिप्रेजेंट करना। तो देखिए अगर हम दो डायोड को इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन में लगा दें, यानी कि इनका जो एनोड और कैथोड है, कैथोड को यहाँ पे फेस टू फेस कनेक्ट कर दें, तब यहाँ पे कैसे काम करता है आपका एज ए पीएनपी की तरह काम करता है हमारे पास में, ठीक है। और दो डायोड को अगर मैं बैक टू बैक में कनेक्ट कर दूं, कैसे बैक टू बैक कनेक्टेड में, तो ये कैसे काम करता है, यहाँ पे एनपी एन की तरह काम करता है, ठीक है। बाकी यहाँ पे सिंबल्स मैंने आपको दिखाई दिए। तो ये आपकी क्या है एनालॉजी। और गाइज ये पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे चलते हैं गाइस और नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मॉड ऑफ बीजेटी। कसम से एक क्वेश्चन आपका 101% यहाँ से तय है, हर बार आता ही आता है, ठीक है। आज चाहे टाइम कितना भी हो जाए ये खत्म होके ही रहेगा, आज कुछ भी नहीं हो सकता। चलो बताएंगे फटाफट से, चलो ओके आगे बढ़े गाइस, आगे बढ़े। चल कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, थोड़ा सा मार कुटाई अगर होगा तो कोई दिक्कत वाली नहीं, खा लेंगे, है ना।
चलो तो यहाँ पे आगे चलेंगे और मोड ऑफ बीजेटी को देखेंगे। अच्छा, मोड ऑफ बीजेटी का मतलब क्या होता है? मोड ऑफ बीजेटी का मतलब होता है कि how the junction of the transistor is biased, यानी कि जो ट्रांजिस्टर के तीनों बायस है यहाँ, सॉरी तीनों टर्मिनल है, इसको किस तरीके से बायस किया गया है। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास में ये आपका ट्रांजिस्टर हो गया ना, ये आपका ट्रांजिस्टर हुआ हो गया, ये हो गया हमारे पास में कलेक्टर, ये हो गया हमारा एमीटर, और ये हमारे पास में क्या हो गया, बेस हो गया। तो यहाँ पे इसका मतलब ये है बाइसिंग का कि how the collector and emitter junction are biased, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे अपन एक साइड देखेंगे मॉड है ना, तो यहाँ पे देखेंगे mod of mod of transistor, और यहाँ पे देखेंगे emitter to base junction, emitter to base junction, और ये देखेंगे यहाँ पे कलेक्टर टू बेस जंक्शन, और यहाँ पे देखेंगे एप्लीकेशन, ठीक है, एप्लीकेशन। तो यहाँ पे देखिए जब हमारा जो ट्रांजिस्टर है कैसे काम करता है, आपका कट ऑफ मोड में काम करता है ना, किसमें, कट ऑफ में। तो कट ऑफ मोड में हमारा जो अमीटर जंक्शन है आपका और आपका कलेक्टर जंक्शन, ये दोनों ही कैसे होते हैं आपके रिवर्स वाइज होते हैं। और रिवर्स वाइज में कैसे काम करता है, ये ऑफ स्विच की तरह काम करता है। कैसे काम करता है दोस्तों, ये ऑफ स्विच की तरह काम करता है, ठीक है। अब उसके बाद में देखिए नेक्स्ट आता है हमारे पास में सैचुरेशन। तो जब हमारा सैचुरेशन मोड में ट्रांजिस्टर होता है ना, सैचुरेशन मोड में, तो ट्रांजिस्टर जब हमारा सैचुरेशन मोड में होता है तो कैसे काम करता है, यहाँ पे दोनों ही जंक्शन आपके कैसे यहाँ पे बायस किए जाते हैं, दोनों ही जंक्शन आपके फॉरवर्ड बायस में यहाँ पे लगाए जाते हैं। और ये कैसे काम करता है गाइस, हमारा ऑन स्विच की तरह काम करता है। कैसे काम करता है गाइस आपका, ये ऑन स्विच की तरह काम करता है, ठीक है ना। दूसरा देखिए हमारे पास में, दूसरा आपके पास में एक्टिव, दूसरा हमारे पास में एक्टिव मोड। अब जो एक्टिव मोड है, एक्टिव मोड में देखो अमीटर टू बेस जंक्शन कैसे होता है गाइस, हमारा फॉरवर्ड वाइज में होता है, और कलेक्टर टू बेस जंक्शन कैसे होता है गाइस आपका रिवर्स वाइज में होता है। और ये कैसे काम करता है हमारा यहाँ पे, ये काम करता है एज ए एम्पलीफायर की तरह। एम्पलीफायर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना, तो याद रखेंगे हमारा जो एक्टिव मोड है, एक्टिव मोड में कैसे काम करता है, ये एज ए एम्पलीफायर की तरह काम करता है। नेक्स्ट है हमारे पास में inverse active, inverse active very very important है ना, क्योंकि पता नहीं होता है ना इसलिए। इनवर्स एक्टिव, अब जो इनवर्स एक्टिव है हमारा गाइस, इनवर्स एक्टिव में देखिए यहाँ पे ये कैसे लगाया जाता है, अमीटर जंक्शन रिवर्स वाइज में, जबकि कलेक्टर जंक्शन कैसे होता है गाइस आपका फॉरवर्ड वाइज में होता है। और यहाँ पे कैसे काम करता है, एज ए एटीन्यूएटर की तरह काम करता है, एटीन्यूएशन की तरह काम करता है। अब देखिए एटीन्यूएशन या एटीन्यूएटर क्या होते हैं, तो एटीन्यूएशन का मतलब होता है जो हमारा नेट इनपुट सिग्नल है उसकी वैल्यू में डिक्रीज करना है ना। ये कैसे काम करता है, जो एटीन्यूएटर होता है हमारा, एटीन्यूएशन का मतलब होता है कि नेट इनपुट सिग्नल को डिक्रीज करना, ठीक है। So this is the complete mode of the operation of the BJT. Very very important है ना, मतलब जितनी इंपॉर्टेंस दो, दो दोस्तों इसको उतनी इंपॉर्टेंस क्या है, कम है इसके लिए, ठीक है। सो चलिए यहाँ पे इसको यहाँ पे एग्जाम में जाने से पहले रिवाइज कर कर ही जाएंगे, है ना, किसी भी कीमत पे यहाँ पे इसको छोड़ के नहीं जाएंगे, हर हालत में इसको क्या करके जाएंगे, रिवाइज करके जाएंगे ही जाएंगे, ठीक है। विदाउट बिना यहाँ पे रिवाइज किए नहीं जाएंगे, और यहाँ पे नहीं तो फिर मैं अभी कसम दे दूंगा, ठीक है। अब कसम नहीं दे रहा हूँ, कोई बात नहीं, तुम लोग फिर नाराज़ हो जाते हो कि सर ठीक है पढ़ाई अपनी जगह है, लेकिन अब बाबू सोना की कसम दे देते हो आप हर बार, ऐसे थोड़ी ना कर सकते हैं ना। तो चलो नहीं दे रहे तुमको बाबू सोना की कसम, लेकिन इसको यहाँ पे please, it is my humble request, इसको आप क्या करके जाएंगे, रिवाइज करके ही जाएंगे। चलो आगे चलते हैं गाइज यहाँ पे फटाफट से, और नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पे। <clears throat> तो नेक्स्ट गाइज हमारे पास मोड ऑफ ऑपरेशन के बाद में Q point of the transistor. Next put your heading guys, Q point of transistor. Q point है ना, तो Q point को अपन क्या बोलते हैं, ऑपरेटिंग पॉइंट भी बोलते हैं, या फिर इसको अपन क्या बोलते हैं, क्वोशेंट पॉइंट भी बोला जाता है, ठीक है। तो Q point मतलब ऑपरेटिंग पॉइंट, या फिर इसको अपन क्या बोलते हैं, क्वोशेंट पॉइंट, है ना। तो इसके लिए अपन देखते हैं फटाफट से load line curve, load line है ना, तो लोड लाइन कर्व यहाँ पे देखते हैं। तो जो लोड लाइन कर्व होता है हमारे पास में, लोड लाइन कर्व किसके किसके बीच में ड्रॉ किया जाता है, it is drawing between input output voltage and output current. तो यहाँ पे अपन आउटपुट वोल्टेज और आउटपुट करंट के बीच में क्या करते हैं, यहाँ पे जो लोड लाइन कर्व है इसको ड्रॉ किया जाता है। तो ये क्या हो गया हमारे पास में, ये हो गया आपका आउटपुट वोल्टेज VCE, ठीक है। तो VC हमारा क्या है, आउटपुट वोल्टेज, और यहाँ पे क्या लेंगे, आउटपुट करंट। तो आउटपुट करंट हमारा क्या हो गया, IC आउटपुट करंट हो गया, ठीक है। Now by varying the base current, sorry base voltage, यहाँ पे अपन क्या करते हैं, जो हमारे ग्राफ है इसको ड्रॉ करते हैं लाइक दिस, है ना, इस तरीके से। तो जैसे जैसे यहाँ पे आप वोल्टेज वैल्यू बढ़ाते जाते हैं, वैसे वैसे यहाँ पे रीजन हमारा इंक्रीज होता जाता है लाइक दिस, है ना, इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए ये हमको मिल गया। अब देखो यहाँ से आपको दिख रहा होगा ना ये वाला रीजन, ये वाला रीजन है ना। तो एक तो हमारे पास में ये वाला रीजन निकल के आ जाएगा, ये वाला रीजन, इसको देखिए पहले। तो ये यहाँ पे जो रीजन आपका निकल के आया यहाँ से यहाँ तक है ना, ये जो यहाँ से यहाँ तक का गाइस आपका रीजन निकल के आया ना, ये ये हमारा कौन सा रीजन कहलाता है हमारा गाइस, ये कहलाता है आपका saturation region. So it is your saturation region, saturation very very important. हाँ, अगर कभी ग्राफ में पूछ लिया जाए तो सैचुरेशन रीजन। और ये जो यहाँ से यहाँ तक का रीजन है ना, ये रीजन कहलाता है आपका एक्टिव रीजन। और ये जो रीजन है ना, ये वाला, ये हमारा क्या कहलाता है आपका कट ऑफ रीजन है ना। ये कौन सा हमारा कहलाता है गाइस, ये कट ऑफ रीजन कहलाता है। अब यहाँ पे इसका स्लोप ले लीजिए, ये स्लोप ले लीजिए ना, तो यहाँ पे जो हमारा स्लोप होता है आपका दैट इज अ टेन, तो ये हमारा क्या कहलाता है, क्यू पॉइंट कहलाता है। क्या कहलाता है हमारा, क्यू पॉइंट कहलाते हैं हमारे, ठीक है। तो आपके जो क्यू पॉइंट होते हैं बेसिकली हमारे, तो क्यू पॉइंट क्या होते हैं, this is the IC and VCE। तो ट्रांजिस्टर का जो कलेक्टर करंट और कलेक्टर टू एमीटर वोल्टेज, ये क्या कहलाता है आपका, क्यू पॉइंट कहलाते हैं आपके, ठीक है ना। चलो तो अब यहाँ पे आगे चलते हैं।
अब देखो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है कि जो हमारे क्यू पॉइंट है ये कैसे होने चाहिए, स्टेबल होने चाहिए ना। यहाँ से हमारे पास में जो क्यू पॉइंट है कैसे होने चाहिए गाइस, स्टेबल होने चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पे क्यू पॉइंट हमारा चेंज हुआ, क्यू पॉइंट यहाँ पे क्या हुआ, चेंज हुआ, अगर हमारा क्यू पॉइंट चेंज होने का मतलब है कि यहाँ पे हमारे आईसी और वीसी इन दोनों में से अगर कोई चेंज हो गया तो यहाँ पे हमारे पास में क्या हुआ, जो ट्रांजिस्टर का मोड है मोड चेंज हो जाएगा ना, मोड हमारा क्या हो जाएगा गाइस आपका चेंज हो जाएगा। मतलब हो सकता है आपका कट ऑफ से किसमें पहुंच जाए, इनवर्स एक्टिव में, भगवान जाने कहाँ पहुंचेगा ये तो यही जाने। तो यहाँ पे हमें जो क्यू पॉइंट है कैसा पढ़ने पड़ेगा, फिक्स के साथ साथ में स्टेबल भी करने पड़ेंगे। आप कहेंगे सर तो प्रॉब्लम क्या है, किसने रोका है? देखो पता है प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे हमारे पास में जो आईसी होता है ना, आईसी कैसा होता है, अनस्टेबल होता है आपका। आईसी गाइस कैसा होता है हमारे पास में, आईसी अनस्टेबल होता है। आईसी कैसा होता है दोस्तों, अनस्टेबल होता है। आईसी के अनस्टेबल होने के बहुत सारे रीजन होते हैं। आईसी के देखो अनस्टेबिलिटी के रीजन क्या है, देखेंगे फटाफट से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना, सब कुछ तुमको फ्री में मिल रहा है तो उसकी थोड़ा सा कदर करो। तो आईसी के अनस्टेबल के बहुत सारे रीजन है। पहला रीजन होता है हमारे पास में आईसीओ, दूसरा होता है हमारे पास में यहाँ पे वीबीई यानी कि बेस टू एमीटर वोल्टेज, और तीसरा है हमारे पास में बीटा यानी कि करंट गेन, ठीक है। तो अब देखो हमारे पास में जो आईसीओ ये क्या हमारा रिवर्स सैचुरेशन करंट, बीबी क्या बेस टू एमीटर वोल्टेज और बीटा क्या हमारा टेम्परेचर। देखो अब यहाँ पे पता है प्रॉब्लम क्या है, हमारा जो आईसीओ है ना ये किस पे डिपेंड करता है गाइस, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है ना। अलग स्लाइड ले लेता हूँ। यहाँ पे हमारे पास में जो आईसीओ है ये किस पे डिपेंड करता है आपका, रिवर्स सैचुरेशन करंट बोलते हैं इसका ना, कलेक्टर रिवर्स सैचुरेशन करंट। तो आईसीओ किस पे डिपेंड करता है गाइस, ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है ना, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अब यहाँ पे अगर जो टेम्परेचर है मेरा, टेम्परेचर, तो टेम्परेचर गाइस आपका कितना अगर इंक्रीज हुआ, पर 10 डिग्री राइज से इंक्रीज हुआ है ना, 10 डिग्री राइज अगर इंक्रीज हुआ तो जो हमारा आईसीओ है गाइस, आईसीओ कितना इंक्रीज होता है, आईसीओ आपका 2 टाइम्स। आईसीओ हमारा कितने टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा guys, it is increase by the 2 times. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ना, और अगर हमारा आईसीओ इंक्रीज हुआ है ना तो आईसी चेंज हो जाएगा। आईसीओ अगर चेंज हुआ तो हमारा आईसी चेंज हो जाएगा। कैसे, देखो आईसी की जो वैल्यू होती है यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे पीछे आओ, यहाँ पे देखो अगर मैं आईसी की वैल्यू निकालूं है ना, अगर यहाँ पे मैं किसकी आईसी की वैल्यू निकालूं तो आईसी यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली कितना होता है हमारे पास में, बीटा इंटू आईबी ये होता है। लेकिन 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 है ना, अगर इसकी मैं एग्जैक्ट वैल्यू निकालूं, एग्जैक्ट वैल्यू निकालूं तो यहाँ पे जो आईसी हमारा आईसी कितना होता है guys, it is given by beta into IB plus one plus beta into ICO, ICO ये होता है हमारे पास में क्या, exact value of the collector current. अब ये हमारे पास में एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ अगर कलेक्टर करंट है तो आप देख सकते हैं ना, अगर यहाँ से मेरा आईसीओ चेंज हुआ, आईसीओ चेंज हुआ तो कौन चेंज हो गया, आईसी चेंज हो गया, आईसी चेंज हो गया तो हमारा क्या हुआ, मोड ऑफ ऑपरेशन चेंज हो गया कि नहीं हो गया ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं गाइस, और नेक्स्ट हमारे पास में वीबीई।
अब देखो जो बेस टू अमीटर वोल्टेज, वैसे तो जो बेस टू अमीटर वोल्टेज है 0.7 हमारे पास में किसके लिए होता है, सिलिकॉन के लिए होता है, सेम होता है ना। और आपका जो 0.3 है किसके लिए होता है हमारा, जर्मेनियम के लिए होता है आपका, है ना। लेकिन यहाँ पे जो हमारा बेस टू अमीटर वोल्टेज है ये किस पे डिपेंड करता है, ये ससुरा टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है ना, ये भी टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। अगर यहाँ पे हमारा जो टेम्परेचर है ना कितना पर सेंटी डिग्री, वन डिग्री सेंटीग्रेड से आपका इंक्रीज होता है गाइस, तो यहाँ पे हमारा जो वीबी है, वीबी क्या होगा guys, VB decrease by 2.3 milli volt. तो यहाँ पे हमारे पास में क्या हो जाएगा, 2.3 वोल्ट से क्या हो जाएगा, ये डिक्रीज हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे अगर वीबी चेंज हुआ हमारा है ना, तो वीबी अगर चेंज हो जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, इनपुट करंट आईबी चेंज हो जाएगा, और अगर आईबी हमारा चेंज हुआ तो आईसी चेंज हो जाएगा, आईसी चेंज हुआ तो गए ही भैंस पानी में, है ना। हमारा पूरा मोड ऑफ जो ऑपरेशन है, मोड ऑफ ऑपरेशन ही चेंज हो जाएगा हमारा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा ना। तो यहाँ पे हमारा जो वीबी ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। Okay, very very important concept है गाइस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये सीधे सीधे तुम्हें एग्जाम में देखने को मिलेंगे, सीधे सीधे, ठीक है। हम्म, और यहाँ पे ये वाला ना मच मच इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो नेक्स्ट हमारे पास में बीटा। तो गाइस देखो जो बीटा होता है guys, beta is also depend on temperature, है ना। जो हमारे पास में बीटा है, बीटा किस पे डिपेंड करता है, beta is also depend on temperature. हमारे जो करंट गेन है बीटा, तो बीटा का वैल्यू कितना होता है guys, it is given by IC upon IB. तो यहाँ पे अगर बीटा चेंज हुआ तो देखो ये आईसी चेंज हो जाएगा हमारा, है ना। तो अब यहाँ पे हमारा मोड ऑफ ऑपरेशन भी चेंज हो जाएगा। बताएंगे फटाफट से गाइस, मजा आया? अगर मजा आया तो यार सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताओ एक बार जल्दी से, सभी लोग प्लीज, है ना, एक बार सुंदर से प्यारे से कमेंट करके जल्दी से बताएंगे अगर मजा आया है तो। मजा आया तो सुंदर से प्यारे से कमेंट करके एक बार जल्दी से बताएंगे। ट्रांजिस्टर का जो इंट्रोडक्शन अगर तुम्हें पसंद आया हो तो जल्दी से बताएंगे फटाफट से यार, एक बार, है ना, फटाफट से बताएंगे गाइस, फिर उसके बाद आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे हम क्या करते हैं, टेक्निक का यूज करते हैं। तो हमें कुछ भी कर ले, यहाँ पे आईसी हमें क्या करना पड़ेगा, स्टेबलाइज करना पड़ेगा। अगर आईसी को तुमने स्टेबलाइज नहीं किया ना तो यहाँ पे हमारा मोड ऑफ ऑपरेशन चेंज होता रहेगा ना। तो आईसी को स्टेबलाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे स्टेबलाइजेशन टेक्निक का यूज करते हैं ना। तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेबलाइजेशन टेक्निक होती है। तो स्टेबलाइजेशन टेक्निक पढ़ने से पहले हम यहाँ पे आपको क्या पढ़ाएंगे, stability factor. Stability factor ask in the SSC JE every time, stability factor. अब देखो यहाँ पे जो स्टेबिलिटी फैक्टर होता है मेरा, क्या होता है आपका स्टेबिलिटी फैक्टर, सी। तो स्टेबिलिटी फैक्टर जो हमारा एस एफ स्टेबिलिटी फैक्टर है ना, तो स्टेबिलिटी आपकी देखिए यहाँ पे कैसे निकालेंगे ना, तो जो स्टेबिलिटी होती है हमारे पास में, स्टेबिलिटी क्या होती है गाइस यहाँ पे, तो it is the ratio of the change in the collector current to the change in the collector reverse saturation current, ठीक है। ये हमारा क्या होता है गाइस, ये होता है गाइस आपका, एक मिनट गाइस पानी आनी पी लीजिए है ना। तो ये क्या होता है गाइस आपका यहाँ पे स्टेबिलिटी फैक्टर होता है हमारा। Just give me one minute. हाँ, चलो देखते हैं। <clears throat> तो अब देखो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास में ना, <clears throat> स्टेबिलिटी फैक्टर है। तो स्टेबिलिटी फैक्टर क्या होता है, it is the ratio of the collector current to the collector reverse saturation current, ठीक है। ये हमारे पास में क्या होता है, स्टेबिलिटी फैक्टर होता है। तो अब यहाँ पे जो स्टेबिलिटी फैक्टर है देखो कैसे निकालोगे, तो यहाँ पे आईसी इज इक्वल टू कितना होता है हमारे पास में, आईसी इज इक्वल टू होता है हमारे पास में beta into I B one plus beta into I C O. तो इसको अपन क्या करेंगे यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर दीजिए ना, इसके पार्शियल फ्रैक्शन होंगे। तो यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करने के बाद में आपको जो स्टेबिलिटी फैक्टर वो कितना देखने को मिलेगा इस one plus beta divided by one minus beta into del I C upon I B, ये आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मैं very very important guys, very very important है ना। ये आपको क्या मिलेगा, स्टेबिलिटी फैक्टर यहाँ से देखने को मिलेगा, ठीक है। Very very important guys, very very important, ठीक है। चलो तो आगे चलते हैं गाइस फटाफट से। यहाँ तक सभी को आई होप क्लियर होगा, कोई दिक्कत समस्या परेशानी किसी को नहीं होगी, है ना। तो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत समस्या परेशानी है तो बताओ, आई होप नॉट, है ना, किसी को कोई दिक्कत समस्या परेशानी यहाँ तक नहीं होगी। जल्दी से बताएंगे फटाफट से, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे हम इसके जो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक है, तो डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक को यहाँ पे स्टडी करेंगे अब। तो यहाँ पे आईसी के स्टेबलाइजेशन के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट सर्किट है ना, डिफरेंट डिफरेंट सर्किट्स को अपन यहाँ पे क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट सर्किट को यूज़ करते हैं। चलो आईसी अपॉन आईबी, कोई डाउट है तो बताओ, कोई अगर डाउट है तो बताओ फटाफट से, कहाँ पे कहाँ पे कोई डाउट है गाइज, अगर है तो बताओ। अच्छा ये एक मिनट, ये शायद उल्टा लिख दिया मैंने, एक मिनट है ना, ये उल्टा लिख दिया गाइस। हम्म, ये होगा हमारा del I B upon I C, ये होगा आपका ना del I B upon I C, okay. ये उल्टा लिख दिया था, आई सी नॉट आई ई, ये कितना होगा हमारा आई सी होगा। अभी ठीक है, चलो प्रिंटिंग मिस्टेक है ना, अभी ठीक है, कोई दिक्कत समस्या परेशानी एनीवन?
अब देखो यहाँ पे ध्यान रखना, जो आइडियली अगर हम बात करें किसमें, आइडियली है ना, तो आइडियली हमारा जो स्टेबिलिटी कितना होना चाहिए, हमारे वन होना चाहिए। आगे चलते हैं दोस्तों और यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं इसके कॉन्फ़िगरेशन सर्किट को, ठीक है। चलो तो हमारे पास में जो कॉन्फ़िगरेशन सर्किट है, सबसे पहले हमारे पास में फिक्स बायस, सबसे पहले आपके पास में fix bias circuit, fix bias है ना। तो हमारे पास में जो फिक्स बायस है, फिक्स बायस सर्किट को अपन देखते हैं ना, फिक्स फिक्स बायस। चलो तो यहाँ पे इसको ड्रॉ कर लेते हैं फटाफट से। और आज के बाद जो तुम्हें ट्रांजिस्टर में कैलकुलेशन करने में दिक्कत होती थी ना, होती थी कि नहीं होती थी, है ना, पहले ये बताओ। ट्रांजिस्टर में तुम्हें आज के बाद जो आज से पहले कैलकुलेशन में प्रॉब्लम जो होती थी, अब वो कभी नहीं होगी, है ना, अब वो आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगी, कभी भी आपको देखने को नहीं मिलेगी। चलो एक मिनट, हाँ बस हो गया। हम्म सो ये हमारा हो गया गाइस आर बी, और ये कितना हो गया आपका आर सी, और यहाँ पे क्या हो गया हमारा ये प्लस वी सी सी, यहाँ पे हमारा कलेक्टर करंट आई सी फ्लो हो रहा है, और हमारे पास में क्या हो गया गाइस ये वी सी हो गया हमारे पास में, ठीक है। ये कितना हो गया आपका वी सी हो गया, ये हमारे पास में वी सी हो गया ना। अब देखो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास में, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको कैलकुलेट क्या करना है, बेसिकली आईसी और जो वीसी का वैल्यू है, आईसी और जो वीसी का वैल्यू आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं गाइस यहाँ पे। हम्म तो अब देखो यहाँ पे सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, दो बार तुम्हें केवीएल लगाना है ना, एक बार केवीएल कहाँ लगाना है आपको आउटर लूप में, और एक बार केवीएल कहाँ लगाना है तुम्हें इनर लूप में लगाना है। तो सबसे पहले केवीएल कहाँ लगाओ, इस वाले लूप में लगाओ, इस वाले लूप में ना, इस वाले लूप में लगा दीजिए। So KVL in outer loop, KVL in outer loop. अब देखो आउटर लूप में केवीएल लगाओ तो हमारे पास में कितना आ जाएगा ये माइनस वीसीसी प्लस, यहाँ पे करंट क्या फ्लो होगा आपका, यहाँ पे करंट आईबी फ्लो होगा हमारे पास में, करंट फ्लो क्या होगा आपका आईबी इंटू आरबी है ना। उसके बाद में कितना आ जाएगा हमारे पास में ये यहाँ का जो वोल्टेज होगा, ये वाला वोल्टेज, ये कौन सा वोल्टेज होगा गाइस आपका base to emitter voltage VBE, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया हमारे पास में VBE, so plus VBE। तो यहाँ से हमारे पास में जो बेस करंट है, बेस करंट का वैल्यू कितना निकल के आ जाएगा गाइस हमारा, बेस करंट कितना निकल के आ गया हमारा VCC minus VBE upon RB। ये आपके पास में निकल के क्या आ गया हमारे पास में, जो बेस करंट है गाइस, बेस करंट का वैल्यू यहाँ पे निकल के आ गया, ठीक है। बेस करंट का ये वाला वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाता है। चलो आगे चलेंगे यहाँ पे और आगे देखेंगे।
नेक्स्ट आपको क्या निकालना है, आईसी निकालना है ना। तो आईसी निकालने के लिए हमें पता है, आईसी निकालने के लिए कितना होता है हमारा, आईसी इक्वल टू कितना होता है आपका, बीटा इंटू आईबी। कितना होता है गाइस हमारे पास में, बीटा इंटू आईबी होता है आपके पास में। तो यहाँ पे हम किसकी वैल्यू निकाल लेंगे, जो आईसी है गाइस, आईसी का वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट यहाँ से क्या निकालना है आपको, नेक्स्ट यहाँ से निकालना है आपको, आ, आ, आपको ये वीसी निकालना है ना। So now apply the KVL in this loop. इस वाले लूप में क्या लगा देंगे बेटा, आप केवीएल लगा दीजिए ना। So next apply the KVL in outer loop. So KVL in outer loop, in outer loop, ठीक है। आउटर लूप में क्या लगा दीजिए, केवीएल लगा दीजिए। तो यहाँ से आप केवीएल लगाएंगे तो आप देखिए यहाँ पे क्या निकालना है, आउटपुट निकालना है। तो आउटपुट की वैल्यू कितनी होती है, इनपुट माइनस लॉसेस होती कि नहीं होती है ना। तो यहाँ पे इनपुट माइनस लॉसेस की अगर वैल्यू निकालें तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये हमारा आउटपुट है, इनपुट कितना है वीसीसी, लॉसेस क्या होंगे आईसी इंटू आरसी होंगे हमारे पास में, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में जो आपका वीसी है, वीसी कितना आ जाएगा हमारे पास में, VCC minus IC into RC, ये हमारे पास में आ जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपको क्या निकालना है, इसका आउटपुट पावर निकालना है ना। नेक्स्ट क्या निकालना है आपने, आउटपुट पावर निकालना है इसका। अब देखो आउटपुट पावर या फिर power dissipated at the junction है ना, both are the same things. तो यहाँ पे इस तरीके से वो पूछ सकता है, कैसे पूछ सकता है आपका power dissipated at the junction, power dissipated at junction. तो जंक्शन पे जो हमारी पावर डिसिपेटेड होगी guys, it is given by output voltage into output current. तो पीडी का वैल्यू कितना होगा guys, it is given by IC into VC. तो यहाँ से क्या निकाल सकते हैं आप, जो आपकी पावर है, पावर डिस्पेशन आप यहाँ पे निकाल सकते हैं, ठीक है। आराम से क्या निकाल सकते हैं, पावर डिस्पेशन निकाल सकते हैं, ठीक है। चलो क्लियर हुआ, क्लियर हुआ गाइस आपको सभी को, आईसी और वीसी निकालना क्लियर हुआ सभी को, एवरीवन सभी को क्लियर हुआ, ये क्लियर हुआ गाइस, फटाफट से बताएंगे जल्दी से। चलो इसका जो नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन है वो देख लेते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास में कलेक्टर बाइस, चलो तो कलेक्टर साहिबा को देख लेते हैं फटाफट से, कलेक्टर बाइस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो कलेक्टर बाइस होता है हमारे पास में, कलेक्टर बाइस में गाइस क्या होता है, हाँ अब देखो यहाँ पे जो कलेक्टर बाइस है, देखो ये वाली कॉन्फ़िगरेशन ना बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, बहुत बहुत ज्यादा, और इसमें आप लोग गलतियां भी बहुत करते हो, ठीक है, आप लोग इसमें बहुत ज्यादा गलतियां करते हो। तो ये देखिए ये हमारी कलेक्टर वाइज कॉन्फ़िगरेशन बन गई। ये हमारे पास में क्या हो गया, प्लस वीसीसी, और ये हो गया हमारे पास में आईबी, यहाँ से आपका एक रेजिस्टेंस लगा दिया हमने आरबी, और ये हमारे पास में क्या हो गया, ये आरसी, ठीक है ना। अब पता है आप लोग गलती क्या करते हो, गलती ये करते हो यहाँ पे देखो कलेक्टर टर्मिनल कौन सा है, ये टर्मिनल है ना, तो करंट आईसी जो फ्लो होगा वो यहाँ पे फ्लो होगा आपका, है ना, this is your collector terminal.
और यहाँ पे जो करंट फ्लो होगा वो कौन सा होगा, आईबी फ्लो होगा हमारा। तो यहाँ पे जो हमारा ऊपर का जो टर्मिनल है गाइज ये वाला, यहाँ पे कौन सा करंट फ्लो होगा, यहाँ पे आपका आईसी प्लस आईबी फ्लो होगा कि नहीं होगा, बोलो हाँ या ना। यहाँ पे कौन सा करंट होगा, आईसी प्लस आईबी होगा। ये आपसे सबसे ज्यादा गलती होती है ना, तो ध्यान रखेंगे बेटा, यहाँ पे आईसी करंट फ्लो होगा और यहाँ पे कितना होगा आपका आईसी प्लस आईबी फ्लो होगा। नाउ अब यहाँ पे आप चाहो तो आराम से क्या निकाल सकते हो, सारी इक्वेशन लगा सकते हो। अब देखो यहाँ पे जब आप इक्वेशन लगाओगे, यहाँ पे जो आउटर केवीएल है ना, आउटर लूप, इसमें केवीएल लगा दीजिए। तो यहाँ पे हमारे पास में जो आईबी का वैल्यू निकलेगा, आईबी कितना निकलेगा guys, it is given by VCC minus VBE divided by, मैं डायरेक्ट लिखूंगा है ना, one plus beta into R C plus R B, ये यहाँ पे आपका निकलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे फोर आई सी निकालना है तो आई सी कितना निकालेंगे, बीटा इंटू आई बी से निकाल दीजिए ना, बीटा इंटू आई बी। अब देखो इन दिस कॉन्फ़िगरेशन में होता क्या है, जनरली हम क्या करते हैं, जो वन प्लस बीटा है ना, तो one plus beta into R C, ये क्या होता है आपका, it is far far greater than R B अगर है तो आर बी को इसके कंपैरिजन में निगलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो वन प्लस बीटा है बेटा, वन प्लस बीटा को अप्रोक्सीमेटली किसके इक्वल ले लिया, बीटा के इक्वल ले लिया। तो यहाँ पे हमारे पास में जो करंट आईसी है, देखो ये कितना निकल के आ गया, डायरेक्टली करंट आईसी हमारे पास में निकल के आ गया VCC minus VBE divided by कितना आ गया हमारे पास में, बीटा से बीटा कट जाएगा, कितना आ गया, आरसी आ गया। Very very important guys, much much important है ना, बहुत ज्यादा आपके पास में इंपॉर्टेंट है ये वाली कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, समझ में आए सभी को, ठीक है। उसके बाद में क्या निकालना है आपको, ये वाला वीसीई निकालना है। तो वीसीई निकालने के लिए सिंपल क्या करेंगे हम, यहाँ पे जो आपका आउटर लूप है इसमें केवीएल लगा देंगे। तो यहाँ पे आपका जो वीसीई है, वीसी कितना आ जाएगा, it is given by VCC minus कितना करेंगे, आईसी प्लस आईबी, और ये हमारे पास में कितना हो जाएगा, आरसी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकल आएगा आपका आउटपुट करंट निकल आएगा। एवरीवन बताएंगे फटाफट से, बिट फास्ट, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे फटाफट से, यहाँ पे फटाफट से बताएंगे यहाँ पे। क्लियर, क्लियर हुआ सभी को, एकदम क्लियर हुआ झक्कास तरीके से यार। एक बार फटाफट से सुंदर से प्यारे से कमेंट करके बताएंगे। लास्ट कॉन्फ़िगरेशन बचा और आपका पांच मिनट का लेक्चर और बचा हुआ है, बस एकदम जल्दी से बताएंगे इस फटाफट से। चलो नेक्स्ट कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास में पोटेंशियल डिवाइडर। नेक्स्ट गाइस आपके पास में पोटेंशियल डिवाइडर, पोटेंशियल डिवाइडर, ठीक है। तो देखो अब जो पोटेंशियल डिवाइडर है इसको अपन देखते हैं एक बार, है ना। अब देखो जो पोटेंशियल डिवाइडर है, तो पोटेंशियल डिवाइडर में हम लोग क्या करते हैं, लाइक दिस, है ना, इस तरीके से इसको बना लेंगे फटाफट से।
So this is R C, this is R E, okay, और लाइक दिस, इस तरीके से यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लगा देंगे अपन लोग यहाँ पे। So this is R two, this is R one. आप चाहो तो इसको उल्टा भी ले सकते हो ना, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। हम्म और यहाँ पे क्या लगा दिया हमारे पास में, ये वीसीसी लग गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसको अपन किस तरीके से सॉल्व करेंगे, यहाँ पे देखो इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। सी गाइस किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। सी तो सबसे पहले ना इसका क्या निकालेंगे, थेवेनिन निकाल लेंगे इस पॉइंट पे ना, इस पॉइंट पे थेवेनिन निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास में जो थेवेनिन वोल्टेज होगा वी टी एच कितना आ जाएगा, take total voltage, voltage division rule लगा दीजिए, वीसीसी किसमें निकालना है हमको आर वन में, नीचे कितना आ जाएगा हमारे पास में R one plus R two, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसका आर टी एच निकाल लीजिए, आर इक्विवेलेंट, तो आर इक्विवेलेंट आर टी एच कितना आ जाएगा हमारा R one R two divided by R one plus R two, ये हमारा कितना आ गया आर टी एच आ गया। उसके बाद में देखिए इसको थेवेनिन सर्किट से यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, तो रिप्लेस कर देंगे हमारे पास में कितना आ जाएगा, ये आ गया आपका यहाँ पे R E sorry R C, और यहाँ पे देखिए ना लाइक दिस है ना, और ये हमारे पास में कितना आ गया गाइस आर ई। नेक्स्ट यहाँ से देखो ये हमारे पास में कितना आ गया, आर टी एच आ गया, और ये कितना आ गया यहाँ से हमारा वी टी एच आ गया, कितना आ गया वी टी एच आ गया। यहाँ पे करंट क्या फ्लो हो रहा है हमारे पास में, आई बी फ्लो हो रहा है, ठीक है। बस अब यहाँ पे इसका गर्दा उड़ जाएगा आराम से, इसको मान लीजिए वीसीसी, ठीक है, या वीसी ले सकते हैं आप, नो इश्यू। अब देखो यहाँ पे एक बार इस वाले लूप में इक्वेशन लगा दीजिए और एक बार इस वाले लूप में इक्वेशन लगा दीजिए, आपके पास में क्या निकल के आ जाएगा, जो आंसर है वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखो हमारे पास में अगर हम इस वाले लूप में इक्वेशन लगाते हैं ना, यहाँ पे इस वाले लूप में इक्वेशन लगाते हैं इस वाले में, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास में minus V T H plus I B into R T H, और ये कितना आ जाएगा हमारे पास में, देखिए यहाँ से यहाँ का वोल्टेज है ना, यहाँ का वोल्टेज कितना आ गया हमारे पास में प्लस वी बी, और ये लास्ट में कितना आ जाएगा हमारे पास में I E into R T H. तो एक इक्वेशन बन गई हमारे पास में, और जो आई ई का वैल्यू है गाइस, आई ई कितना हमारे पास में, आई ई है आपका आई सी प्लस आई बी, और हमारे पास में आई सी कितना है गाइस, आई सी आपका बीटा इंटू आई बी, ठीक है। ये सारी वैल्यूज यहाँ पे रख दीजिए तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, जो आई सी का वैल्यू निकल के आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे अपन लेक्चर को विराम देंगे, तो यहाँ पे लेक्चर को विराम देंगे एंड आपका एक लेक्चर और बचा जिसमें आपका आइडियल जो ओपैम्प है और जैना डायोड है वो करा दूंगा आपको। तो गाइस कैसा लगा सभी लोगों को? पीडीएफ के लिए सिंपल कुछ नहीं करना, आपको सिंपल सर्च करेंगे Abhineet Singh official Telegram channel, वहां पे जाके पीडीएफ जो मैं अपलोड कर दूंगा। चलो ठीक है गाइस, कैसा लगा यार, फटाफट से जल्दी से बताएंगे और सुंदर से प्यारे से कमेंट करते हुए।
मजा आया? चलो, so thank you so much everyone, सभी लोगों का गाइस बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अपन यहाँ पे मंडे को शाम को छः बजे, तब तक के लिए टाटा, टेक केयर, बाय बाय। ये जो लेक्चर है आपका गाइस SSC JE के साथ में जो पीजीसीएल एग्जाम है उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आपका। So thank you guys, bye bye and love you all.